तो लीजिए सुनिए प्रथम प्रतिश्रुति का नौवां अध्याय। प्रथम प्रतिश्रुति के आग, इससे पहले के जितने भी अध्याय हैं आपको PLAYLIST से मिल जाएंगे, लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगी। लेखिका ASHAPURNA DEVI।
दिन बीतते रहे, रातें बीतती रहीं। आजकल संघर्ष कम है क्योंकि सत्य का काम एक बढ़ गया है। वह काम है सुवर्ण। उसमें शायद वह अपने जीवन की संपूर्णता देखेगी। और इधर नवकुमार की भी लखते जिगर है सुवर्ण। नवकुमार ने आवाज़ दी, ए, अपनी बेटी की बोली सुन रही हो? तुम ही सुनो। नवकुमार हंसा, मेरी मेरी तो उसकी माँ की बोली सुनते सुनते ही जान गले तक आ गई है, है ना? सत्य हंसी, तुम्हारे जमाई की तकदीर में विधाता ने कौन से हरूफ लिखे हैं देखो। नवकुमार ने दिल लगी की, जो भी हो ससुर से तो बेशक अच्छा ही होगा। बेटी की माँ, बेटी को माँ विद्यावती जो बना डालेगी। यह सब मजाक ही है, संघर्ष नहीं। गृहस्थी की तपती रेती में सुवर्ण मानो एक टुकड़ा शीतल छाँव। अच्छा, लड़की मात्र ही क्या यह छाँव है? जब ही लड़की को लक्ष्मी कहते हैं, श्री कहते हैं, कम से कम सुवर्ण के मामले में यह सब सार्थक हुआ है। इसी से सत्य के जीवन में थोड़ी बुझी हुई सी शांति आई है। हाँ, लड़कों के कॉलेज की पढ़ाई के मामले में एक बार ठनी थी मगर टिकी नहीं। नवकुमार ने कहा, लड़कों ने एंट्रेंस पास किया है। सुनकर साहब तो बेहद खुश हुए। कहा, दोनों लड़कों ने एक ही साथ पास किया, गुड। नवकुमार बाबू, अपने रहते रहते मैं उन्हें दफ्तर से चिपका दूं। बीच में सत्य ने कहा, पागल। पागल माने? नवकुमार अवाक। सोचा था यह खबर देते ही साहब के बड़प्पन पर देर तक चर्चा होगी और दफ्तर के दूसरे सहयोगी नवकुमार की इस खुशकिस्मती पर जल उठेंगे, इस पर कह कहे होंगे। लेकिन चीर परिचित विरोधी नीति ने सत्य ने इस खुश खबरी पर भी लापरवाही का झपट्टा मारा। बोली, पागल। पागल माने? माने ये कि अभी नौकरी नहीं करेंगे और पढ़ेंगे। पढ़ेंगे और कितना पढ़ेंगे? पढ़ना तो नौकरी के लिए ही है, वह नौकरी ही जब मिल रही है। सत्य ने नवकुमार पर शीतल दृष्टि डालकर कहा, नहीं, पढ़ना नौकरी के लिए नहीं, आदमी बनने के लिए है। और साधन, साधन वकील बनेगा और सरल डॉक्टर। चांद छूने की कामना। नवकुमार ने तीखे स्वर में कहा, कहाँ दोनों लड़के दो मुट्ठी रुपया घर लाएंगे सो नहीं, गांठ की रकम खर्च करके दोनों को विद्या दिग्गज बनाना होगा। चौपट बुद्धि और किसे कहते हैं। उनकी पढ़ाई में अब तुम्हें एक भी पैसा नहीं खर्च करना होगा। मुझे नहीं करना पड़ेगा? क्या मतलब? आखिर पैसा आएगा कहाँ से? सत्यवती ने कहा, ये लड़के पढ़ाकर कॉलेज की फीस जुटाएंगे। यह कहकर सत्यवती बात खत्म करने को चली जा रही थी। नवकुमार व्यंग से बोल उठा, गला दबाने से दूध निकलेगा, इन्हें मास्टरी कौन देने लगा? सत्य हंस उठी, हाय राम, दफ्तर में नौकरी दिला रहे थे, वह तो इनकी शक्ल देखकर नहीं, मेरी खातिर। तो यह समझ लो, वह खातिर भी मेरी ही कहो, होना कोई अचरज नहीं। नवकुमार ने गुस्से से कहा, डूबकर तुम क्या पानी पीती फिरती हो, तुम ही जानो, सात मर्दों के कान काट सकती हो।
वह बिगड़ा तो था, पर जानता है कि हार निश्चित है। अंतिम कोशिश, अफसोस। साहब का कौन सा मुंह दिखाऊंगा, यही सोचता है। सोचना कुछ नहीं, कहना। उनकी माँ की इच्छा उन्हें और भी पढ़ाने की है। यह कहने का मतलब होगा मैं बीवी की बात पर चलता हूँ, यही सोचे तो भी जो बेजा बात नहीं। सत्य हंस उठे। उनके समाज में बीवी ही सर्वे सर्वा होती है। वे लोग बीवी की ही बात पर उठते बैठते हैं। हाँ, उनके मुल्क में जाकर तुम देख आई हो ना। सत्य जरा हंसी। सब कुछ क्या आंखों देखकर सीखते हैं? आंखों देखे बिना भी तो कुछ सीखा जाता है। आखिर लड़के कॉलेज में दाखिल हुए। स्वर्ण माँ की गोद में औआ सीखने लगी। सौदा बीच बीच में घूमने आती, देखकर गाल पर हाथ रखती। रत्ती भर की बच्ची को तुम अक्षर सिखाती हो बहू, पाँच साल से पहले विद्या नहीं छूते। सत्य मुस्कुरा कर बोली, सो लड़कों ने को नहीं छूना चाहिए, लड़कियों के लिए भी नियम है। इसका तो तुम अक्षरारंभ नहीं कराने दोगी। सो अपने बुढ़ापे की लाडली के बल्कि वही करती, तुम्हारा तो सब कुछ बदन के जोर पर होता है। सौदा भी हंसी। वह सदा हंसती है, अभी भी उसकी हंसी में कमी नहीं। हाँ, ढंग बदला है। सौदा के शरीर पर मोटापा चढ़ा है, चेहरे पर परितृप्ति की मंथरता। वह कहती है, मेरा बड़ा लड़का, मेरा बजला लड़का, मेरी मझली लड़की शायद ससुराल से आएगी। तो सचमुच ही सौदा की सौ, सौत चल बसी। उसी परलोक गामिनी के राजपाट पर यह राजगिरी? नहीं नहीं, सो नहीं। सौदा की सौत जिंदा है, बल्कि अच्छी ही है। बीमारी कुछ ठीक हुई है, चेहरे की रौनक बदली है। रात दिन कहती है, दीदी तुम आई तो मैं तर गई। कहती है, उस कसाई के हाथों तमाम जिंदगी जल जल कर मरती रही। जतन किसे कहते हैं, तुम्हारे आने से पहले कभी नहीं जाना। गरीब घर की माँ बाप हीन लड़की, लोगों ने पार लगाया था कि दूर कर दिया गया। तुम शायद उस जन्म की माँ थी मेरी। सौदा हंसकर कहती, जा जा मर जा, किसे क्या कहना चाहिए या नहीं सौत की माँ। लेकिन सौदा सच ही सौत की लड़की से ज़्यादा जतन करती, जिससे जिसने इतनी बड़ी एक दुनिया सौदा को भोग करने के लिए दी है, उसका एहसान नहीं मानेगी। मुकुंद कहते हैं, क्यों जी देख रहा हूँ तुम तो असाध्य साधन कर सकती हो। लाश को मजे में जिला दिया। लाश क्यों होगी? तुम आप तुम्हारी लापरवाही से जतन बिना घुन लग रहा था। सौदा झनकी, सूखे पेड़ में भी नियम से पानी डालो तो फूल लगते हैं, समझे? सो तो समझा। मुकुंद ने जैसे एक रहस्यपूर्ण भाव से कहा, सौत कांटा को जिला रही हो, उल्टे तुम्हें को नहीं चुभेगी। सौदामनी चुभने की परवाह नहीं करती, कांटों की सेज पर ही तो जिंदगी बीती। मुकुंद ने जैसे गल कर कहा, इसलिए अब सोचता हूँ आज तक करता क्या रहा है, ऐसी एक सुघड़ घरनी के रहते। सौदा जरा अनमनी हुई, बोली, मामी मामा के लिए कुछ कष्ट होता है, मामी तो बदन नहीं हिलाना चाहती, अब गत हो रही होगी। मुकुंद ने तेजी के साथ कहा, बेटा ब, और बेटे की बहू के होते यदि गत हो तो कहना होगा दुर्भाग्य है। यह ज़िम्मेदारी तुम्हारी नहीं है नहीं है, यह कैसे कहूँ? बुरे दिनों के आश्रय दादा तो हैं, मामी ने नहीं अपनाया होता तो कहाँ जाती कौन जानता। ये बातें मुकुंद को लगी, इसलिए वह और भी तेज़ी दिखाते हुए बोले, अपनाया उन्होंने तुम्हारे लिए नहीं था, अपने लिए। और फिर कहाँ जहाँ जिसका जितने दिनों का दाना पानी हो कोई मिटा नहीं सकता, शास्त्र का कहा है। शास्त्र की यह बात आने तक और तर्क करने का साहस सौदा को नहीं हुआ, या फिर बड़े दुखों के बाद अंतिम पन्ने के इस आश्रय को खोने का डर हो। मामी मामा की याद आने से जी कैसा नहीं करता, ऐसी बात नहीं, लेकिन फिर वहां जाने के सोचकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। रोंगटे सभी के खड़े होते हैं। नवकुमार अब तक शहरी जीवन की सुख सुविधा का ऐसा आदी हो गया कि गांव जाने का नाम तक नहीं लेता, लेकिन अब वह निश्चिंत जीवन नहीं रहा। खबर आई नीलांबर बाबू मरण सेज पर हैं। खाने के बाद हाथ धोकर घाट से लौट रहे थे कि गर्दन झुक गई और बेहोश होकर गिर पड़े। कोई कहता है संन्यास रोग है, कोई कहता है भूत लगा है, लेकिन जीने की उम्मीद कम है। सुनकर नवकुमार फफक फफक कर रोने और आज तक कभी उसने बेटे होने का जो फर्ज अदा नहीं किया उसके लिए विलाप करने लगा। उस विलाप में ऐसी बू थी कि स्त्री के चलते ही कर्तव्य में त्रुटि हुई, अकृतज्ञता हुई। सत्य एक छोटे से बक्से में कुछ कपड़े रख रही थी। नवकुमार के शोक को बढ़ते देखकर उठाई, सख्त होकर बोली, बीवी परस्त का जो ऐसा होगा ही, ऐसे मर्द की तुलना भेड़े से की जाती है। रोकर हाथ लगाने से अब क्या होगा, तुरंत जिससे चला जा सके ऐसा इंतजाम करो, रोने को बहुत समय मिलेगा इसके बाद। नवकुमार ने गला साफ करके कहा, मैं तो बस रवा, रवाना ही हो रहा हूँ, तुम ही नहीं मैं भी जाऊंगी। तुम तुम जाओगी? अवाक क्यों हो रहे हो? बात अचरज की लग रही है क्यों? नहीं मतलब है कि तुम ऐसे अचानक कैसे जाओगी? उनका इम्तिहान करीब है। इम्तिहान वे दे देंगे, मेरा जाना कैसे रुकता है? वाह, आखिर उन्हें खाना पीना तो देना होगा। दोनों भाई मिलकर कर लेंगे, मैंने सब समझा दिया है। यानी जो इंतजाम करना था इन्हीं कई घंटों में सत्य ने सब कर लिया। नवकुमार हाहा कर उठे। वे कर बोले, मतलब दूसरी आफत को बुला लाना, सबसे में जबरदस्ती, इससे तो दो दिन सौदा के पास रहे। नहीं नहीं क्यों? इतना बताने का भी मुझे समय नहीं है। ठीक है, कुटुंब के यहाँ अगर ऐतराज है तो निताई की स्त्री दाल तरकारी दे जाए, ये लोग थोड़ा चावल उबाल लेंगे। अरे बाबा छोड़ो भी ना, छोटी सी बात को इतना तूल मत दो। मैं जब तक वापस नहीं आ जाती भात ही भात खाएंगे। नवकुमार, क्या दिन रहना होगा पता भी है? कुछ हो हवा जाए तो? होना होगा सो होगा, पहले से सोचने से कोई लाभ नहीं। सौदा आई, सूखे चेहरे से बोली, मैं भी तुम लोग के साथ चलूं? सत्य ने एक बार उस उदास चेहरे की तरफ देखा, सोचा यह उदासी क्या सिर्फ निकट आत्मीय के जीवन मरण की चिंता से या कुछ और?
सत्य ने क्या समझा क्या जाने, बोली, नहीं ननद जी, तुम्हें अभी जाने की जरूरत नहीं, हम लोग जा तो रहे हैं, तो भी अपना भी तो कुछ फर्ज है। सत्या बोली, रहने दो, बहुत बहुत समुंदर पार करके अभी अभी तो माटी मिली है, अभी इधर उधर नहीं। सौदामनी को ताज्जुब हुआ, इस तरह की बात कभी सत्य के मुंह से दुर्लभ है। सौदा का सौत के यहाँ जाना सत्य को पसंद नहीं था। क्या वह नहीं समझती? फिर फिर क्या सत्य खुद भी सोचती है? सोचकर ठीक नहीं कर पाती कि सौदा के प्रति उसका घृणा और धिक्कार का वह भाव कैसे चला गया, कब गया। अभी तो वह देखती है कि उस जगह पर करुणा है, ममता है। सदा की ठुकराई हुई सौदा के चेहरे पर परितृप्ति की छाप ने ही क्या उसके मन को गला दिया है, या उसकी आज की मातृमूर्ति को देखकर सत्य ने यह महसूस किया कि कितनी वंचित थी बेचारी। मन की बात मन ही जाने, लेकिन आजकल सत्य सौदा पर ममता करती है, अभी भी की। सत्य ने उसको के बरईपुर जाने के प्रस्ताव का समर्थन नहीं किया। इस कृतज्ञता से सौदा की आंखों में पानी आ गया। उसने आंखें पोंछकर कहा, मामी सोचेंगी कितनी स्वार्थी है सौदा। सत्या बोली, जान देकर भी कोई किसी को सोचना और बोलना बंद नहीं कर सकता ननद जी, इसके लिए जी छोटा ना करो। लड़के दोनों रहे तो जरा ख्याल रखना। सौदा ने शिकायत के सुर में कहा, ख्याल रखने की गुंजाइश ही कहाँ रख जाती हो बहू। सुना खुद से पकाने को कहे जा रही हो, क्यों फुआ के पास दो दिन खाते तो जात जाती क्या? सत्य जरा देर चुप रही। जात जाने की बात नहीं भाई, मैं इन्हें सिर्फ यह सिखाना चाहती हूँ कि अपना भार आप ही ढोना चाहिए। ये लड़के जिससे अपने बाप की तरह सारहीन ना हो। टोले के कुछ पुरनीय लोग बाहर भीतर कर रहे थे। अंदर औरतें सौ मुँह से एलोकेशी के पुत्र भाग्य की निंदा कर रही थी। एलोकेशी को भी इसमें शुबा नहीं रहा कि उनके गोबर गणेश बेटे को, को बहू आने नहीं देगी। बेटे के होते हुए भी बेटे के हाथ की आग नहीं मिलेगी। यही रोना रो रही थी उसकी देह में प्राण के रहते हुए भी। इतने में दौड़कर किसी ने खबर दी, आ गए आ गए, कौन कौन आया है? मेरा नींबू, नींबू और बहू दोनों, बहू आई है। एलोकेशी निराश हुई, भगवान जाने, लेकिन वह रोगी को छोड़कर घर के बाहर जा खड़ी हुई। बैलगाड़ी से उतरकर जैसे ही उन दोनों ने आंगन में कदम रखा कि चीख कर रो पड़ी, हाय रे हाय रे अभागा नोम्बा, अब आखिरी वक्त तू बाप का मरा मुंह देखने आया? आया तो आया, अकेला क्यों नहीं आया? इस मायाविनी राक्षसी को क्यों ले आया? क्या देखने आई है ये मजा? सदा की रौब वाली सास का घमंड टूटना देखने आई है? चूड़ी सिंदूर छिनना देखने आई है? गले में आंचल डालकर सत्य प्रणाम कर रही थी। उठकर शांत गले से बोली, विपद के समय धीरज नहीं खोना चाहिए माँ, धीरज धरना चाहिए। लेकिन नीलांबर उस बार नहीं मरे। यम ने दांत बैठाया और फिर छोड़कर चला गया। दांत वहीं का वहीं रह गया, पर दाग रह गया। कमर से नीचे का हिस्सा लकवा मार जाने से बेकार हो गया। कविराज ने कहा, इस रोग का यही लक्षण है, तुरंत गया तो गया, नहीं तो लकवा। लेकिन टोले वालों ने गाल पर हाथ रखा, कहने लगे, एलोकेशी की चूड़ी और सिंदूर का जोड़ धन्य है।
नहीं तो संन्यास रोग से कोई उबरता है। कोई कोई तो हताश भी हुआ। वे लोग यह कल्पना अल्पना कर रहे थे कि विधवा होने पर पतोह कैसा व्यवहार करेगी। कलकत्ता से मोटी तनख्वाह पाने वाला लड़का बाप के श्राद्ध में कैसी धूम करता है। बहरहाल देखने का सौभाग्य नहीं हुआ। बुढ़ा अब दो पतले पतले पांव और बेबस कमर लिए कब तक जिएगा कौन जाने। कविराज ने तो कहा है ऐसी हालत में काफी दिनों तक टिके रहते हैं, देखा है भैया। नव कुमार की छुट्टी खत्म हो चुकी है, गैर हाजिरी चलने लगी, लेकिन अब कैसे कब तक चलेगा। आड़ उठ में एक दिन उसने यह बात उठाई। आड़ में, क्योंकि अब रात को भेंट ही नहीं हो पाती। सत्य सुवर्ण को लेकर ससुर के बगल वाले कमरे में दोनों कमरे के बीच के किवाड़ को खोलकर सोती है। लिहाजा दिन ही में सत्य घाट जा रही थी। अमरूद के पेड़ की झाड़ी से नवकुमार ने उसे पकड़ा। सत्य ने हाथ छुड़ा लिया। नवकुमार ने अप्रतिभ होकर कहा, तुम तो डुमर का फूल हो गई, जरूरी बातें भी तो कहो। कहो, कहता हूँ बोरिया बिस्तर समेटो, छुट्टी तो कब की खत्म हो चुकी। साहब को चूंकि अच्छी निगाह रहती है, इसी हिम्मत से इतने दिन गैर हाजिर रह गया, लेकिन हद भी तो देखनी है। सत्य ने सीहोड़ के एक बेड़े से घिरे कांटों की झाड़ियों से भरे प्रांगण पर एक नजर डाली। एक बार धूप से झलमलाते आसमान की ओर ताका। उसके बाद नवकुमार की ओर देखकर बोली, हद से बाहर करने की भी क्या पड़ी है। दुर्गा दुर्गा कहकर निकल पड़ो। निकल पड़ो कहने से निकलना नहीं होता, पोथी पतरा देखना होता है। घर में माँ के पास रहने के लिए एक दाई को ठीक कर देना होगा। तुम्हें बता दे रहा हूँ, माँ से भी तो यह कहना होगा। सत्य ने शांत गले से कहा, साहब के दफ्तर की नौकरी है, छुट्टी खत्म हो जाने पर एक दिन भी नहीं रुका जा सकता। यह बात एक नन्हा बच्चा भी समझता है, माँ नहीं समझेगी? क्यों, क्या जानती नहीं माँ सदा की नासमझ है। तुमसे जितना बनता है दाई से उतना करते नहीं बनेगा, यह ठीक है? तो दाई से करने की क्या जरूरत, मेरा तो ऑफिस की छुट्टी नहीं खत्म हुई है, मैं तो कहीं चली जा नहीं रही हूँ। नव कुमार आसमान से गिर पड़ा। तुम नहीं जा रही हो? नहीं, इस स्थिति में कैसे जा सकती हूँ? समझा, जाना कर्तव्य ना होगा, मगर उधर लड़के बेचारे कब तक खुद पका कर खाते रहेंगे? जब तक उनके दादाजी चंगे नहीं हो जाते। तब तो हो चुके चंगे। यह चंगा होने की बीमारी है, पड़े पड़े सिर्फ दिन गिनना। सत्य हंसी, आखिर दिन तो कोई अकेले बैठ कर नहीं गिनता, अपने सगे बेटा बेटी को दिन गिनने के संगी बनना पड़ता है। गर्ज की तुम यहाँ रहोगे? फिलहाल तो जाने की बात सोची नहीं जा सकती।
नवकुमार आंखों से अंधकार देखने लगा, अतः समुद्र में गिर पड़ा। सत्य, सत्य ऐसा गजब संकल्प किए बैठी है, यह तो सपने में भी नहीं सोच सका था, बल्कि उल्टा ही सोचा था। सोचा था कि सत्य कलकत्ता जाने को पांव पर खड़ी है, बस प्रस्ताव करने भर की देर है। लेकिन यह क्या, नवकुमार ने पहले तो उसके इस इरादे को गलत बताकर उड़ा देना चाहा।
उसके बाद खुशामद शुरू की। बच्चों का ख्याल करने की नहीं, अपने दफ्तर जाने के समय के खाने पीने की बात कही और आखिरी हथियार के हिसाब से कहा, अगले महीने से सुवर्ण को स्कूल भेजने की कही थी, तुमने उसका क्या सोचा? सत्य ने स्थिर गले से कहा, नहीं होगा। नहीं होगा? शौक पूरा हो गया? शौक की कहते हो? कर्तव्य क्या शौक से बड़ा नहीं है? सत्य ने दृढ़ता से कहा। नव कुमार फिर खुशामद शुरू की। बार बार समझाने लगा, किसी अच्छे आदमी को ठीक कर दे तो मामा जी से चला लेगी। ऐसा नहीं होता। लेकिन मैं अगर कहूँ कि मैं स्वर्ण को छोड़कर नहीं रह सकता, यह तो बेकार की बात है। छोड़कर नहीं रह सकता ऐसी कोई बात नहीं है दुनिया में, कितने ही कारण से छोड़ना पड़ता है। नव कुमार रुआंसा सा हो गया। पति की बेटी की एक बार की फिक्र नहीं। बाबूजी तो अभी पागलपन क्यों करते हो, मान लो यह बीमारी मुझे ही होती। तर्क का रास्ता छोड़कर नव कुमार ने और ही उपाय अपनाया। कहा, यदि मेरी लड़कों की अचानक तबीयत खराब हो जाए? सत्य ने कहा, यदि वैसा ही हो, नसीब में वही लिखा हो तो मैं क्या करूंगी, रोक लूंगी? रोक नहीं लोगी, सेवा तो कर सकोगी। अजीब मुश्किल है, इतना सोचते ही क्यों? अच्छे खासे तंदुरुस्त हो, तीन बाप बेटे मिलकर रहोगे, खाओगे, इसमें चिंता की क्या बात है? और यदि वैसी जरूरत ही पड़ जाए तो ननद जी तो वहाँ है ही। नव कुमार ने इस बार खिजलाकर कहा, तो तुम्हारी ननद जी ही कलकत्ता में बैठी मौज क्यों मनाए? वह आकर अपने मामा की सेवा नहीं कर सकती? सारी जिंदगी तो यहीं बीती। सत्य खींची, बोली, अपनी जिम्मेवारी औरों के कंधे पर लादने का गलत इरादा क्यों? यह काम मेरे करने का है क्या उनका? नव कुमार ने आग बबूला होकर कहा, उसका भी कुछ कम कर्तव्य नहीं है। जिस मामा ने रोटी कपड़ा देकर आज तक पाला। रुको रुको, ऐसी छोटी नीच बातें मत कहो। रोटी कपड़े को कहते हो ना, उसकी कीमत भी वसूल कर ली गई है। और कहीं काम काज करती होती तो अन्न वस्त्र के अलावा कुछ पूंजी भी जमा हुई होती। सत्य सदा की दो टुक सुनाने वाली है, साफ कहने से नहीं डरती। लेकिन नव कुमार तो अकेला जाने को सोचकर आंखों का अंधेरा देख रहा है, इसलिए फिर भी तर्क से बाज नहीं आता। बोला, एक दिन सास ससुर ससुर की शक्ल देखना भी नहीं चाहती थी, अचानक इतनी श्रद्धा भक्ति कहाँ से उमड़ आई? कहा, और कुछ नहीं, दफ्तर के बंधे वक्त की रसोई करते करते जी उब गया है, इसलिए गांव में उस पाबंदी का ना होना अच्छा लग रहा है। डर भी दिखाया, अरे लड़के अब बड़े हो गए हैं, माँ की नज़र से ज़्यादा दिन दूर रहने से अपना स्वभाव चरित्र ना बिगाड़ ले सकते हैं। और भी उल्टा पुल्टा बहुत कुछ कहा, पर सत्यवती अटल रही। लड़कों के स्वभाव बिगड़ने की बात पर बोली, यदि वैसे लड़कों को पाला है तो अपने हाथों खाने में जहर मिलाकर डाल मार डालूंगी और फिर खुद फांसी लगा लूंगी। गरज की नव कुमार को अकेले ही लौटना पड़ा। सुवर्ण बाबूजी बाबूजी करती रास्ते तक दौड़ी आई और रोते रोते लौट गई।
नीलांबर बाबू के लिए अब हरदम जीने मरने की समस्या नहीं है, लिहाजा इन दोनों के गर्मा गर्म विवाद विवाद का मूल रहस्य को जानने के लिए एलोकेशी घर के बाहर कटल के गिरे हुए पत्तों को साफ करने लगी। लेकिन उम्र का यह हाल कि कान बहरे होकर बैर वसूलने लगे, ठीक ठीक समझने नहीं दे रहे थे, लाचार पूछना पड़ा, अरे नोबा इतनी कहा सुनी कहा है कि कल ये कर रहा है? सत्य ने जवाब नहीं दिया, सो नहीं जवाब दिया, बोला बेटा पतो की निजी बात सुनकर आप क्या करेंगी माँ जी? एलोकेशी ने कमर का फेटा बांध लिया, बोली अरे तेरे मन के भीतर का हाल जानना बाकी नहीं है, अधमरे ससुर को छोड़कर कलकत्ता जाने के लिए कलह कर रही थी, मैं समझती नहीं हूँ। सत्य ने लगभग हंसकर ही कहा, आप भला क्यों समझेंगी, पूर्णिया हुई दुनिया में तो कितना कुछ देखा देखा बहुत, मगर तुम जैसी दूसरी नहीं देखी, और अपने इस भेड़े सा लड़का भी दूसरा नहीं देखा, माथे चढ़ाकर ले जाएगा ना। सत्य ने धीमे से कहा, नहीं अकेले ही जाएंगे। एलोकेशी के होठों पर मुस्कुराहट सी झलकी। यूं बहू पाजी चाहे जितनी हो, काम काज में बड़ी चौकस है। जब से आई है एलोकेशी को उधर उलट कर देखना नहीं पड़ा, लेकिन ऐसा कठिन रोगी, यह गृहस्थी, गाय गोरू पेड़ पौधे झमेला भी तो कम नहीं है। और इसके सिवा उसकी लड़की पर ममता हुआ ही है। वह चली जाएगी सुनकर हाथ पांव पटकने का जी हो रहा था, नहीं जाएगी यह सुनकर वह अपनी खुशी न छिपा सकी। उन्होंने सत्य के सामने जोरों से यह घोषणा कर दी कि उसका बेटा सदा का माता पिता का भक्त है। लोगों से कहती फिरने लगी, जाने के लिए तो उछल रही थी, नोबा ने सुना ही नहीं, मुंह पर लात मारकर अकेला ही चला गया। उफ, उसके लिए जो झगड़ी की पूछो मत। सत्य चुपचाप सुनती रही, अपना काम करती रही। सत्य की हम उम्र भी कोई टोले में नहीं है। पहले तो सब शहरी कहकर इसे चिढ़ाती जलती थी, परहेज करती थी, पर जब देखा नव कुमार उसे छोड़कर चला गया और सत्य उन सब की तरह ही जीवन यात्रा में निर्मूल चल रही है, तो साहस करके वे सब अपनत्व दिखाने आई। वे सब भी निरी नन्ही नन्ही सी तो थी नहीं कि किसी के दो एक दामाद भी हो चुके हैं और किसी किसी के तो नाती नतनी है। सत्य को ज़्यादा उम्र में बाल बच्चा हुआ, वह भी पहली संतान रही नहीं, दूसरा और तीसरा लड़का। गोदी की इस लड़की का शादी ब्याह कब होगा क्या पता। इसी से सत्य के जीवन में परिणति नहीं आई है। वह सब इसलिए परिणत बुद्धि से कहती हैं, बाप रे, खूंखार सास हमने बहुत देखी, मगर तुम्हारी सास जैसी सास नहीं। उफ, क्या बदजबान बोलती है। सत्य बोली, बुढ़ापे में लोग ऐसा ही बोलते हैं, हम भी तो बूढ़ी होंगी तो ऐसा ही बोलेंगी, उन पर नाराज होने से लाभ। और कुछ दिनों में घमंडी कहकर वे सब सत्य से दूर हो गई। धीरे धीरे महीना बीता और महीना बीतते बीतते बरस। नीलांबर एक ही स्थिति में है, न जिंदा न मरा, और उनके साथ और भी एक जन कर्तव्य के नाते जीवन मृत होकर पड़ी है। नव कुमार बीच बीच में छुट्टी छपाटी पे आता है, लड़के भी आते हैं, लेकिन उन्हें यह विश्वास नहीं रह गया कि नीलांबर के जीते जी सत्य को ले जाया जा सकेगा। नव कुमार ने राय दी, भूत लगा है उसे भूत, रात बिरात पिछवाड़े के दरवाजे का जाना बेलगाछ है, कटल है। सच ही तो भूत लगे बिना कि कोई अपना सिर ऐसे खा सकता है, अपने पैरों कुल्हाड़ी मार सकता है। भूत वाली बा, बात शायद ठीक है। जो सत्य बेटी को स्कूल में दाखिल करने के लिए वह पाँच साल की हो जाए और एक एक करके दिन गिना करती थी, अचानक ऐसे निर्विकार।
कर्तव्य बोध के बंधन को तोड़कर यहाँ से भाग जाने की इच्छा क्या सत्यवती को ही नहीं होती थी? पर दोनों कुल बचाकर चलने की सोचती थी वह। सोचा खुद ही पड़ा पड़ा कर स्वर्ण को दर्जा दो के लायक कर लेगी, लेकिन एलोकेशी ने यह मंसूबा बिगाड़ देने को कमर कस ली। जहां देखा कि सत्य उसे पढ़ाने बैठी है कि उनके बदन में आग लग जाती, किसी न किसी बहाने पुकार कर उसे उठा उठाकर ही रहती। स्वर्ण कभी सलेट लिए बैठी तो फेंक हटा इसे कहकर बेचारी के नाक में दम कर देती और चालाकी चलने लगी। स्वर्ण पढ़ने बैठी कि बोली, सुबन्ना तेरे दादाजी तुझे बुला रहे हैं। स्वर्ण माँ की तरफ ताकती और माँ आग की चिंगारी दबाकर देखती, जाओ देखो क्या कह रहे हैं। लेकिन गई तो फिर घंटों क्यों लौटे। एलोकेशी आने ही ना देती, उसे दादाजी का बदन सहलाने को बिठा देती। पोती को यह समझाने की कोशिश करती कि स्त्रियों के लिए पढ़ना लिखना कितना बुरा काम है, इससे भी ना चलता तो दोपहर भर उसे लेकर मोहल्ले में घूमने चली जाती। कभी कभी सत्य कहती, आप ससुर जी को छोड़कर चली जाती हैं और मैं धंधे में लगी रहती हूँ, वे अकेले पड़े रहते हैं। एलोकेशी अपना अप्रतिभ होना ढकने को खींचती, रहेंगे नहीं तो क्या कहेंगे, कहावत है ना, नित्य नहीं को देव कौन, नित रोगी को देखे कौन। फिर उस आदमी के पास बैठना, जबान लड़खड़ाती है, रात दिन मुंह से लार टपकती है, बात क्या करो, सेवा क्या की जाए, मुझे तो रुचि ही नहीं है, जन्म भर तो जलाया है, अब पड़े पड़े भी जला रहे हैं, कहाँ जो यहाँ हमेशा घिरे रही, वह आकर सेवा नहीं कर पाती। सत्य कभी शर्म से चुप हो जाती, कभी धीमे से पूछती, सेवा करने आए तो आप घर में घुसने देंगी? एलोकेशी गरज उठी, घुसने? घर में झाड़ू नहीं है, हंसिया है, इस बुढ़े की नज़रों के सामने ही झाड़ू मारकर जहर नहीं उतार दूंगी। अंग ही अवश्य हुए हैं, आंखें तो हैं, पिट पिट करके देखेंगे। सत्य और कुछ नहीं बोली और कोई जवाब भी नहीं दिया। ओट में सत्य स्वर्ण को पढ़ने के लिए डांट दी। स्वर्ण कभी रोती, कभी छूटते ही जवाब देती, मैं क्या करूं, दादी जी जो बुला लेती हैं, पढ़ने पर गाली देती हैं, ऐसी गुस्सेल हैं कि। सत्य दिन दिन अनुभव करने लगी, दादी की और ही बेटी का झुकाव है, उन्हीं से हिल रही है, लेकिन स्वर्ण का ही क्या कसूर। प्रलोभन की सारी चीज़ें तो दादी के ही पास है। उनके साथ टोला घूमना, उनके साथ मंदिर में जाकर बैठना, खाने का यह वह और उन्हीं के पास दुनिया भर के किस्से, रूप खता ही नहीं, ऐसी ऐसी गप्पे भी। एलोकेशी कहती, तेरी माँ की क्या ख्वाहिश है पता है, कलकत्ता जाकर मेम के स्कूल में पढ़ा लिखा कर तुझसे नौकरी कराएगी, तेरा ब्याह नहीं कराएगी, गहने कपड़े नहीं देगी, सिर्फ बिगड़ा करेगी और पढ़ाएगी। मेरे पास रहेगी तो तेरे लिए लाल टुक टुक धुला ला दूंगी, इतने इतने गहने दूंगी, लाल रंग की बनारसी साड़ी दूंगी, ब्याह में धूमधाम कितनी करूंगी। उत्सुकता से अधीर बच्ची दादी से सटकर पूछती, कौन सा गहना दोगी दादी? माथे में मुकुट, गले में सात लड़ी का हार, दानों की माला, बाजूबंद, तावीज, कंगन, बाला, पाजेब। स्वर्ण पिघल कर बोली, और जूड़े में फूल नहीं दोगी दादी? उस पर चाची जी जैसा? हम्म, वह भी दूंगी। माथे में फूल, खानों में झुमका। अब बता, मेरे साथ रहेगी या माँ के साथ कलकत्ता जाएगी? कहना ना होगा। स्वर्ण छूटते ही कहती, तुम्हारे ही पास रहूंगी। और तेरी माँ रहने देगी? पीट पीट कर ना ले जाएगी? ना, नहीं जाऊंगी मैं, ऐसा रहूंगी, ऐसा रहूंगी कि आसमान फट जाएगा।
एलोकेशी खिलकर बोली, वह तो तू कर सकेगी, आखिर माँ ही की तो बेटी है, माँ जैसी कुकर वैसी ही तू। काम तिल तिल बनता रहा, दिन दिन चंद्रमा राहुग्रस्त होता रहा और फिर माँ को नितांत अपनी देखने का मौका ही कहाँ मिला स्वर्ण को। निरी नन्ही थी तो फुआ के पास, उसके बाद सत्य की उदासीनता से बाप के पास। बाप ने जाते वक्त कहा, तेरी माँ ने तुझे मेरे साथ नहीं जाने दिया। माँ के माँ ने पढ़ना, जिसे पढ़ने लिखने को दादी देख नहीं सकती। स्वर्ण को भी जो मीठा नहीं लगता। फलस्वरूप माँ से जरा वैरभाव हो आया और परिपूरक के रूप में दादी से बंधुभाव। सत्य इस विनाश के रूप को देख पा रही थी। पीड़ा से प्राय रात को उसे नींद नहीं आती। बीच बीच में मन में यह प्रश्न उठता, मैंने क्या गलती की है? उस समय नवकुमार के प्रस्ताव पर ही राजी हो जाना चाहिए था, लेकिन किसे पता था कि मौत की इस कुटिलता से सत्य के साथ व्यंग करेगी। कौन जानता था अनुभूतिहीन एक मांसपिंड भी हरगिज धरती की माटी को नहीं छोड़ेगा। फिर सोचती, छी छी क्या सोच रही हूँ, ऐसा सोचने में प्रायश्चित की जरूरत है। आखिर सत्य एक सिद्धांत पर पहुंची। उसी सिद्धांत के नाते उसने नवकुमार को खत लिखा लिखा, तुम दो एक दिन की छुट्टी लेकर घर आ जाओ और आकर स्वर्ण को साथ ले जाओ। वहाँ स्कूल में उसका नाम लिखा देना। मैं जब तक नहीं आती वह ननद जी के पास रहेगी। मैं इस तरह से उसका एकल परकाल नहीं नष्ट होने दे सकती। ननद जी के पास ठीक ही रहेगी। सच पूछो तो स्वर्ण तो उन्हीं की है। नवकुमार को यही पहली बार चिट्ठी लिखी। इससे पहले जो भी लिखा या लिखती सब लड़कों को। पहला पत्र, लेकिन प्रेम पत्र नहीं। नवकुमार चिट्ठी लेकर सौदामनी के पास गया और सत्य की अकल पर खूब गाल बजाया। सौदा ने ही उसे रोका। बोला, बहू ने गलत क्या कहा? एक तरफ जंड की जीवंत रोगी, एक और गृहस्थी और एक तरफ वह शरीर लड़की। ऊपर से मामी जी के शहद से वचन तो, तो हैं ही, कैसे पार पाए? नहीं नहीं, डेढ़ साल हो गया ना तू जाकर उसे लिवा, मैं रखूंगी। आह, उसे पढ़ाने के लिए मरती थी बेचारी बहू। नवकुमार की जबान पर आ गया, इससे तो दो दिन के लिए तुम ही जाओ ना, वह आ जाए। मुकुंद बाबू सामने बैठे थे। अब सौदा इन्हीं की जबान की घरनी है, कुछ मामा के यहाँ पड़ी रहने वाली अभागिनी भांजी नहीं। सो गर्दन झुकाकर बोली, खैर जाऊंगी, लेकिन ना दिखने वाले देवता शायद उस समय अलक्ष्य मौजूद थे, इसलिए आखिर विधाता के कौतुक के सिवाय और क्या। इतने दिनों से मांस का जो लोथड़ा परमायु खत्म न होने की वजह से धरती की थोड़ी सी जगह छेके का अर्ज कर्ज अदा कर रहा था, उस लोथड़े ने एकाएक ऐसी एक घड़ी में अपनी बहुत वर्षों की दखल हुई जमीन को छोड़कर राह ली और घड़ी की एक चरम घड़ी थी। बहुत बहुत घास फूस जलाकर, बहुत बहुत निंदा सहकर, एलोकेशी के गाली शराब सहकर जब सत्यवती किसी प्रकार से स्वर्ण को नवकुमार के साथ घर से बाहर निकाल सकी और शुद्ध क्रुब्ध मौन नवकुमार ने मन ही मन प्रतिज्ञा करते हुए कदम बढ़ाया कि स्वर्ण को लेकर माया ममताहीन संगदिल माँ का नाम भुलाकर ही छोड़ेगा, ठीक उसी वक्त विधाता ने वह हंसी हंसी।
उस हंसी के फलस्वरूप सहसा अपनी चीख से आसमान को फाड़ती हुई एलोकेशी घर में आकर आंगन में पछाड़ खाकर गिर गई। उस विकट चित्कार में तो बातों को हृदयंगम करना कठिन था, लेकिन यदि संभव होता तो सुना जाता कि एलोकेशी तुरंत दम तोड़ने वाले पति को लक्ष्य करके कह रही थी, अजी हाथों लेकर मार डाला तुम्हें, बेटा बहू, बेटा और बेटे की बहू ने तुम्हें मार डाला। सत्यवती और नवकुमार को अंत तक कलंक ही उठाना पड़ा। उन्होंने नीलांबर को मार डाला। आसमान सिर पर उठाती हुई एलोकेशी सबको समझाने लगी। यह नतनी उनके प्राणों से प्यारी थी। पति पत्नी ने राय करके उसे खींचते घसीटते हुए घर से निकाल दिया। भला इस पर आदमी जी सकता है? जैसे ही उसे निकाल कर ले गए, छटपटाकर प्राण पखेड़े उड़ गए, उड़े नहीं। इतनी बड़ी चोट भी यह कलेजा सह सकता है? रोग से जंजर पिंजरा जी के कष्ट से चूर चूर हो गया। जिसने सुना उसी ने शहरी बेटा पतोह की हृदयहीनता पर दूर छी किया। किसी ने यह सवाल नहीं उठाया कि जी कैसा करने का, जी नीलांबर का था कहाँ? बोधहीन, अनुभूतिहीन, जो एक जड़ मांसपिंड सा दिनों से परमायु समाप्त होने की प्रतीक्षा में पड़ा था, उस आदमी के प्राण पंछी की खबर एलोकेशी ने किस उपाय से पाई? नवकुमार ने जब आकर बाबूजी बाबूजी कहकर पुकारा तो चेतना का जरा सा भी स्मरण उस मांसपिंड से में नहीं था। पर यह सवाल किसी ने नहीं उठाया। सत्य की संगदिली ही प्रधान हो उठी। सो जो हो, निंदा तो सत्यवती की सहचरी है, समस्या दूसरी थी और वो समस्या आई बाद में। बाप का क्रियाक्रम तो नवकुमार ने अपनी शक्ति से बाहर ही किया। सत्य से कहे खुद ना चाहते हुए भी उसे बहुत खर्च करना पड़ा। पंडित विदाई, सौ ब्राह्मणों का जूता छाता दान, बहुत बहुत विधान निकाला था सत्य ने। मामा के श्राद्ध की धूम में सौदा भी आई। अकेली नहीं, स्वामी और दो बेटों के साथ आई थी। राग ढकी आग जैसा सौदा का नसीब देखकर सब दंग रह गई। इसके अलावा निताई और निताई की स्त्री भी इसी उपलक्ष्य में गांव से एक बार घुमाए। यहाँ तक तो सब ठीक ही रहा। मुसीबत आई जाते वक्त। अब तो सत्यवती के यहाँ रहने का कोई कारण नहीं रहा, लिहाजा वह जाएगी ही। लेकिन एलोकेशी के अकेले रहने का सवाल भी कोई ऐसा वैसा नहीं। सत्यवती ने प्रस्ताव किया, अब की सास जी को साथ ले चलते। इस प्रस्ताव को सुनकर सौदामिनी ने आड़ में कहा, अरे ओ अकल की मारी दुश्मन, ले जाने का मतलब सदा के लिए ले जाना है, यानी अपने संसार में बैर की लकड़ी को आग जला देना। इतने दिनों तक तो अपने हाड़ मांस की गत करती रही, पति पूत का बुरा हाल किया, इसका इनाम क्या मिला? बदनामी। अब सास सास को माथे पर चढ़ाकर ले जा और तेरे कलेजे पर भात हाड़ी चढ़ाए। सौदा ने ये कहा था। लेकिन नव कुमार को मानो मुट्ठी चांद मिले। माँ की अगर ऐसी सुव्यवस्था हो जाए तो फिर चिंता क्या। सत्य को सच्ची सूझबूझ है, साहस भी। लेकिन एलोकेशी ने इस सुव्यवस्था का कान नहीं दिया।
मरते मरते घर की दिया बत्ती बंद कराने के इस प्रस्ताव पर बेटे को धिक्कारा। दिया बत्ती उसके लिए अपने किसी को कह दे,
एलुकेशी के लिए चुल्लू भर पानी नहीं है क्या? जिन्हें देखकर उन्हें जहर उबाल आता, उन्हीं की शरण लेने की और सदा के अपने स्थान को छोड़कर इस बुढ़ापे में अपनी शहरी बहू की सुख सुविधा के लिए पिंजरे में घुट घुट कर मरने जाएगी। नव कुमार ये दुर्गति छोड़ दे। तो तो क्या है मसले का हल? हल और क्या? रात में माँ के साथ रहने के लिए नव कुमार किसी स्त्री को ठीक कर दे और माँ के शोक संतप्त हृदय को शीतल करने के लिए अपनी बच्ची को छोड़ जाए। तुरंत उसे छीनकर ले जाने से एलोकेशी भी बेशक अपने पति का ही अनुसरण करेगी। माथे पर हाथ रखकर नवकुमार ने कहा, सुन लिया सत्यवती जाने के लिए सवान मवान ठीक कर रही थी। ठीक करते करते बोली, सुना तो। तो क्या दम घुट कर ना मर जाए? ऐसा तो नहीं हो सकता। एक दाई का ही इंतजाम कर दो और सुवर्ण सुवर्ण हम लोगों के साथ जाएगी, सत्यवती ने कहा। सो तो जाएगी, लेकिन एक तो बाबूजी के लिए ही अपनी बदनामी की हद कर दी, इस पर माँ अगर सचमुच क्या जी कैसा करे और मर जाए? सत्य जरा तीखा हंसकर बोली, तब तो सहमरण का ही पुण्य होगा, एक ही आग में जलकर दोनों की मौत। मजाक कर रही हो पागल, यह कोई मजाक है? मैं लेकिन माँ से क्या नहीं कह सकूंगा, तुम्हें नहीं कहना होगा, कहना होगा सो मैं कहूंगी। नव कुमार समझ ही नहीं पा रहा था कि ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए। माँ जो कह रही है यह युक्ति संगत नहीं है और स्त्री जो कह रही है वह कर्तव्य नहीं है। तो नव कुमार का एक काम था, सदा का काम, पहले सत्य की बात का प्रतिवाद करना, और उसने वही किया। कहा, पितृहत्या का पातक बना, अब मातृहत्या का भी बनूं। सत्य ने कहा, आखिर उपाय क्या है? विधाता ने तुम्हारे मुकद्दर में अगर यही सजा लिखी है तो मिलेगी। स्वर्ण मात्र तुम्हारी ही नहीं, उस पर दादा दादी का भी हक है। बेशक है, लेकिन कितना है? इसके फैसले के लिए तुम्हें कानून और कचहरी की शरण लेनी होगी। क्या कहा? कुछ नहीं, सत्य हाथ का काम करती हुई बोली, जो कहला रहे हो वही कह रही हूँ। ससुर के वक्त तो कर्तव्य से मचल उठी थी, अब सास के वक्त ऐसा जंगी रुख क्यों? कारण समझाने का मुझे वक्त नहीं। सुवर्ण मेरे साथ जाएगी बस, सत्य की अंतिम बात, इधर उधर हो ही नहीं सकती। दोनों लड़के माँ के पक्ष में, इसलिए सत्यवती का पाया भारी है। कॉलेज की पढ़ाई का नुकसान हो रहा है। लड़के चले गए, लेकिन जाते जाते कह गए, माँ जो कहेंगी वही करना होगा। यह कैसी बेपरवाह बात, बाप कुछ नहीं माँ सब कुछ। नव कुमार ने यह बात उठाई थी, पर सत्य के व्यंग ने उसे रोक दिया। वह बोली, आह, इसमें बिगड़ने की क्या बात है? मातृभक्तों का वंश है, मातृभक्त नहीं होगा, मातृभक्त होना क्या बुरा है? गरचे दिनों के बाद बीवी और बेटी को ले जाने से में वह कृतार्थ हो रहा है, तो भी स्वभाववश यह तर्क और प्रतिवाद, और जैसा कि होता आया है, अंत में सत्य की इच्छा ही विजय हुई। कोई दो साल बाद पति के साथ बेटी को हाथ पकड़ करके सत्य ससुराल का चौखट पार किया। उधर एलोकेशी लोट लोट कर सिर पीट पीट कर रोती रही।
अब की लोगों ने लेकिन एलोकेशी के रवैये का वैसा समर्थन नहीं किया। बोली, बेटा बहू साथ ले जाना चाहते थे तो चली जाती। काली गंगा का देश कितना बड़ा तीर्थ, जाने में रुकावट क्या थी? बात भी सही है, लड़का ऑफिस छोड़कर बैठा तो नहीं रह सकता, और बहू बहू भी तो अपने पतिपुत घर गृहस्थी छोड़कर बैठी नहीं रह सकती, तो कभी अकेली ही मरी पड़ी रहोगी और गांव वालों को सताएगी, और क्या। और लड़के ने यात्रा की महागुरु निपात का साल, अरे ऐसी मरण रुलाई से उसका अमंगल करना। अब तक एलोकेशी का हर प्रकार का आचार आचार और आचरण समर्थन के योग्य था। पहली बार उसका व्यतिक्रम हुआ। कौन जाने क्यों, कारण कौन बता सकता है। एलोकेशी के अकेले रह जाने से टोले के लोगों पर कुछ जिम्मेदारी, इसलिए क्या, या उतनी उतनी बेवारिस जगह जमीन, बाग, तालाब, पेड़ पौधों के सूक्ष्म लोभ पर आँच आई इसलिए। फलों से लदे तीन तीन बागीचे हैं एलोकेशी के, मछली भरे दो दो तालाब, इसके अलावा इधर उधर और भी तो कितना क्या है। या कि एलोकेशी की भदवियाँ लोभी नहीं है, यह सिर्फ चिर चिर परिचित नियम का प्रभाव है। वैधव्य से स्त्री का बाजार भाव कुछ घट ही जाता है, सधवा धरनी का दाम ही कुछ और होता है। पति के गुजर जाने पर जो कुछ जोर है सो गले का, जो भी हो बात यही है। यहाँ तक कि निताई की स्त्री भी नवकुमार से उस रोने की बात सुनकर सत्यवती की तरफदारी हो गई। हुई शायद इसलिए कि हठात एक कारण से उसके मन की स्थिति अच्छी नहीं थी। श्राद्ध का भोज खाकर खुशी खुशी बेचारी कलकत्ता लौटी थी और लौटते ही माथे पर गाज गिरी, सोचा नहीं जा सका। माँ की अंतिम बेटी, उसकी सबसे छोटी बहन, कुछ ही दिनों पहले उसका ब्याह हुआ था। उसके पहले ही दिन बेचारी की जान गई। आई तो देखा भाई बैठा है, जोर जोर से रो रहा है। उसने बताया सास और पति ने मिलकर उसे मार डाला, मार ही डाला और मारकर सबसे यह कहा कि रात को घाट जा रही थी, गिरकर मर गई। सत्यवती और नवकुमार दोनों ही मातम कुर्सी में आए थे। यह सुनकर काठ हो गए। उस दिन भाविनी जरा ओट रखकर नवकुमार से एक प्रकार से बोलती ही है। अभिषेक के समय ये वह बांध और टूट गया। नवकुमार ने कहा, मार डाला? अंधेर नगरी है क्या? और नहीं तो क्या? भावनी ने आंखें पोंछते हुए, सभी खून की सजा है, मगर इस सड़े देश में बहू की खून की सजा नहीं। उस बेटी की फिर तुरंत शादी करा देगी। जाना था सो हमारा ही गया। निरी बच्ची थी, नौ साल पार करके अभी अभी दस में ही तो पैर रखा था। कुछ जानती नहीं, समझती नहीं, और भली कितनी। ससुराल जाने की सुन रात दिन ना खाई ना पी, सिर्फ रोती रही। गई और महीना गुजरते गुजरते यह हाल। जरा मेरी माँ की सोचो। और बोली, अपने पेट से तो कोई बाल बच्चा नहीं, उसी की बच्चे से देखती थी, जाने को वही गई। सत्य काट की मरी बैठी सुन रही थी। दिलासा देने की उसने कोशिश नहीं की। बड़ी देर बाद बोली, मार डाला?
मार डाला यह बात किसने कही? यह तो, यह भी तो हो सकता है कि यूं ही कह दिया हो। यह सब भी छिपा रहता बहन, उसके टोले के आदमी ने आकर मेरे बाबूजी से चुपचाप कहा है। भाविनी एक बार फिर जोर से रो पड़ी। उस आदमी ने शायद शायद कहा, बिल्कुल पाशविक काम है जनाब, लोड़े से मार मार कर मार डाला, माथा पीस कर सत्तू हो गया। सुनकर सत्य कैसी तो हो गई। उसकी आंखें, आंखों में जैसे पागल आदमी की निगाह, लोड़े से चूर कर मार डाला। सत्य के इस परिवर्तन ने नवकुमार को डरा दिया, किंतु भावनी ने वैसा कुछ गौर नहीं किया। एक ही ढंग से कहती गई, अरे दीदी वही निशंस काम ही किया। कमबख्त ने बेटे ने पहले तो मारकर अधमरा कर दिया, माँ ने देखा यूं अधमरी रही तो मुसीबत, मार ही डाले तो चूनी करेगी, बस चूट डाला। तुम ही कहो बहना, आदमी है या राक्षस? भले आदमी का अंदर से पाप सिंह। भावनी फिर आंखें पोंछने लगी। सत्य जरा कड़क कर बोली, बैठी रोती ही रहोगी या इस जुल्म का कुछ प्रतिकार भी करोगी? भावनी चौंकी। सत्य की आंखों में वह अब नजर अब की देखने में आई। वह सक पकाकर बोली, प्रतिकार? प्रतिकार अब क्या करना, जो होने का सो तो हो गया, जो होने का तो यही होने का था, और क्या। बुढ़ापे में माँ के नसीब में यही भोग था खूब, और उनकी सजा नहीं मिलनी चाहिए। उस खूनी माँ बेटे को फांसी दिलवाने की कोशिश नहीं करोगी? भावनी ने कपाल पर हाथ ठोकर कहा, अब इस कोशिश का लाभ? मेरी पुटी तो अब लौट कर नहीं आएगी, नाहक की थाना पुलिस का झमेला, नाहक झमेला। सत्य ने सरस गले से कहा, देश में और भी हजारों हजारों पुटी नहीं है, उन पर जुल्म नहीं होगा। हजारों हजार पुटी, यह फिर क्या? सत्य ऐसी पागल सी क्यों होने लगने लगी? बिना समझे बुझे ही भावनी डरती हुई बोली, बहन जुल्म तो सारी दुनिया में हो रहा है, औरतों का तो जन्म ही पड़ी पड़ी मार खाने के लिए हुआ है, लेकिन दूध में ही बच्ची चली गई, यही बड़ी तकलीफ थी। आजकल आजकल जो जरा उम्र होने पर शादी होती है वह अच्छा ही है। तुमने सुवर्ण को स्कूल में डाल दिया, अच्छा किया, कुछ बुद्धि हो कुछ बल हो। आह, मेरी पुटी बड़ी सीधी थी। सत्य उठ खड़ी हुई, घर जाऊंगी। नवकुमार सत्य की इस अब असभ्यता से अवाक हुआ, दिलासे के शब्द ने कुछ नहीं बोला। जाना तो है, कुछ देर ठहरो। नहीं, बैठा नहीं जा रहा, दिमाग में कैसी पीड़ा हो रही है। तुम कुछ ख्याल मत करना बहन, जरा अपनी बहन के पति का नाम ठिकाना मुझे बताओ। नवकुमार चौंका, नाम ठिकाना? उसका नाम ठिकाना लेकर तुम क्या करोगी? तुम्हें क्या मतलब? मतलब है, बताओ बहू। भावनी ने शिथिल स्वर में कहा, नाम तो है रामचरण घोष, ससुर का नाम ताराचरण, और पता कहाँ रहता है? नवकुमार फिर झुंझलाया, अजीब परेशानी है, पता से तुमको क्या लेना देना, कड़ी चिट्ठी लिखोगी क्या? अरे उन्हें चिट्ठी कौन लिखेगा, अफसोस से पानी पानी हो जाएंगे वे। तो काम है बताओ बहू। यही तो हावड़ा पंचानन तला चौराहे पर कोई पीपल का पेड़ है। सत्य ने नवकुमार से कहा, तुम्हें रहना हो तो रहो, मैं जाती हूँ। नवकुमार ने हड़बड़ा कर कहा, नहीं नहीं, मुझे क्या करना है, नीताई भी नहीं है, तुम ही लोग बल्कि गपशप करो, मैं चलता हूँ।
नव कुमार खुद ही झटपट भाग गया, डर गया जैसे। सत्य से वह डरता है सब दिन से, मगर फिर भी मानो कहीं कुछ भरोसा था। इधर दो सालों से अलग रहने के बाद नव कुमार को जाने कैसा भरोसाहीन भय हो गया है। उसके चेहरे की तरफ ताकने से सहम जाता है, जैसे अपने ऊपर यह आस्था नहीं कि आड़ में कहाँ उसका हाथ जरा दबा सके। नवकुमार जिधर से गया, सत्य कुछ देर उधर ही ताकती रही, फिर धीरे से बोली, उस मोहल्ले के लोग खबर तो दे गए, कारण भी कुछ बताया? स्त्री के किस कसूर से उसके दिमाग पर खून सवार हो गया? फिर एक बार आंचल से आंखें पोंछते हुए उसने गले को उतार कर कहा, कसूर? कसूर भी तुमसे कहूँ भी क्या बहन? कहने में भी शर्म, सुनने में भी शर्म। तुम्हारे वे बैठे थे, इसी से कह नहीं पा रहे थे। कसूर में कसूर यही था कि वह जरा भड़कती थी, उतनी सी तो थी। तुमने उस बार देखा था ना, ब्याह का पानी पड़ने पर कुछ सुधार नहीं हुआ। वह लड़की और वह दो ब्याया मर्द, एक तगड़ा हट्टा खट्टा मर्द, बीवी मरे खाए खाए हाल। उसके पास जाने की हिम्मत उसे हो सकती है भला? जाना नहीं चाहती थी, माटी से चिपक जाती। इसी के लिए माँ बेटा मिलकर लाख लानत मलामत, लात जूता झाड़ू गर्दनिया। पूटी को भी मैं मूर्खों की सरदारी नहीं कहती हूँ। अरे बाबा देख तो रही है, उनका जोर अट्ठारह आना है, तेरा फूटी कौड़ी नहीं। जो कहता है वही सुन, सो नहीं। माटी में उधी पड़ी रही, चिपकी रही, कसम के कमरे में नहीं जाऊंगी। लड़ पाई, शत्रु राक्षस का गुस्सा चढ़ गया। एक तो ऐसे में मर्दों के माथे में आग जला ही करती है, ऊपर से माँ मददगार, सोने पे सोगा। नसीब, सब उसका नसीब। बेशक सत्य ने रुखाई से कहा, नसीब नहीं तो और क्या। इस अभागे देश में औरत होकर जन्म लेना ही दुर्भाग्य है। आंखों पर मोटा पर्दा डाले रहूंगी और नसीब को दोष देती रहूंगी। भावनी ने रोते रोते बहुत सिकोड़ कर कहा, पर्दे के बारे में क्या कहा? कुछ नहीं, सिर्फ यही कि लोड़ा क्या सिर्फ उन्हीं के पास था, तुम लोगों के घर पर नहीं था? उससे माँ बेटे पर फेंक कर दे मारना था, सिर्फ दो फाक हो जाए। लड़की के विधवा होने का खतरा तो नहीं रहा, फजीहत की आशंका भी नहीं। भावनी कुछ खींच उठी, तुम्हारी बात ही कैसी दुनिया के बाहर की है दीदी। वैसा करके हम पार पाते, हथकड़ी नहीं लग जाती। ब्याहता स्त्री को मार सकते हैं, काट सकते हैं, और किसी ने ऐसा किया जा सकता है? मैं होती तो करती, ऐसे जमाई का सिर ईंट माथे से चूर चूर कर देती, उसके बाद फांसी चढ़ना होता तो चढ़ती। भावनी रो पड़ी। मेरी माँ भी रात दिन यही कहती है और रोती है, मगर अब तो ऐसा नहीं हो सकता। रिश्ते में मेरी एक फुआ है, वह माँ को ही दूसती है। कह रही थी लड़की को ऐसी बुद्धू बनाओगी तो ऐसी सजा नहीं मिलेगी, शादी हुई है, पति के कमरे में नहीं जाएगी। लाड़ दो ब्याया दुल्हा ने तुझे सिर्फ खेलने के लिए खिलौना खरीद देने के लिए ब्याह किया। तुमसे कहूँ क्या दीदी, फुआ की नीयत बेशक खराब है, उसने एक बारह तेरह साल की लड़की है। सत्य ने लेकिन जाने के लिए एक तब एक कदम बढ़ाया। माफ़ करना बहन, अब रहा नहीं जाता, माथे में बड़ी पीड़ा हो रही है। इतने दुख में भी उसने भावनी को सांत्वना नहीं दी। वह मन ही मन बोली, पत्थर ही है, पराया दुख शोक देखकर मेरा तो कलेजा फट जाता है। भगवान ने आदमी को कितने प्रकार का बनाया है। सिर में बड़ी भारी पीड़ा हो रही है। यह कहकर सत्य निताई के यहाँ से चली आई थी। उस पीड़ा से ऐसे जोर का बुखार हो आएगा किसे पता था। सत्य खुद भी लेट पड़ने के बाद समझ नहीं पाई थी, उठी नहीं, रसोई नहीं की। यह देखकर सरल ने उसके कपाल पर हाथ रखा। हाथ रखा तो देखा बुखार से बदन तवे जैसा जल रहा है। होश उड़ गए उसके तो। बाबूजी को पुकारा। बाबूजी ही कौन बड़े भरोसा वाले, वह तो मुसीबत में खुद ही औरतों की तरह कपाल ठोकने लगता है। घबरा कर बोला, भागकर जा, जा तो फुआ को बुला ला। सौदा आई, माथे पर पानी की पट्टी रखी, गर्म पानी में तौलिया भिगोकर सेका। इस तरह उसने प्राथमिक चिकित्सा का इंतजाम किया। लड़की के लिए थोड़ा सा चावल उबाल दिया, खिला पिलाकर बहुत रात गए घर गई। न रात को वहां रही नहीं। सौदा का छोटा लड़का बड़ी माँ के बिना सोता नहीं और मुखर्जी बाबू के लिए रात में दस बार चिल्लम चढ़ाना, लेकिन कह गई सवेरे आएगी। सत्या अचेत पड़ी थी। नव कुमार सिर पर पंखा जल रहा था। रात जब काफी जा चुकी, सत्य ने आंखें खोलकर कहा, सुनो जरा करीब आओ, मेरा बदन छुओ। नवकुमार कांप उठा। यह क्यों? विकार का प्रलाप, आसन्न मृत्यु का आभास तो नहीं? छुओ ना, मेरा बदन छुओ। डरते हुए नवकुमार ने बदन पर हल्के से हाथ रखा। सत्य ने उत्तेजित स्वर में कहा, बदन पर हाथ रखकर कसम खाने से क्या होता है जानते हो ना? याद रखना। सुनो, मैं अगर मर जाऊं तो तुम छोटी उम्र में स्वर्ण की शादी मत करना। कहो, कसम खाओ। रोगी का प्रलाप, जवाब ना दो तो प्रकोप और बढ़ेगा। नवकुमार ने झटका, हाँ हाँ खा रहा हूँ कसम। बोलो, अपनी जबान से कहो, सोलह साल से पहले स्वर्ण की शादी नहीं करूंगा। सोलह? सोलह? इतनी उम्र तक लड़की को कुमारी रखोगी? नवकुमार ने सोचा। सत्य को अचानक इतना बुखार क्यों आ गया कि उसने इतना भूल बकना शुरू कर दिया। जो भी वजह हो उसे ठंडा ही रखना है। नवकुमार ने शांत स्वर से कहा, अच्छा अच्छा, वही हो, वही होगा कहने से नहीं चलेगा, अपनी जुबान से कहो, सोलह साल से पहले स्वर्ण का ब्याह नहीं करूंगा। पागल के साथ चतुराई। नवकुमार ने टप से सत्य के बदन को से हाथ हटा लिया और कहा, कह तो रहा हूँ तुम्हारी इच्छा के खिलाफ स्वर्ण की शादी नहीं करूंगा। तुमने असली बात नहीं कही। सत्य चीख उठे, असली बात में धोखा मत देना, स्वर्ण को मार मत डालना, उसे बचाना होगा, हजार हजार स्वर्ण को बचाना होगा। सत्य चुप हो गई। नवकुमार और जोर जोर से पंखा झलने लगा। हजार हजार स्वर्ण, घोर विकार, हाय भगवान, यह क्या किया तुमने? हाय काली मैया, किसी तरह रात गुजरने दो, मैं खुद जाकर तुम्हारा खड़क धोया पानी लाकर इसे पिलाऊंगा। गांव की काली की भी मन्नत मानी, हरी लूट भी कबूली। क्या करे उसने, जो है विकार में अगर दिमाग पर खून सवार हो जाए तो माया हिलाते हिलाते आदमी मर जाता है। लक्षण तो साफ दिख रहा है, रात भर बुखार कम ना हुआ तो वही हाल होगा। काली मैया की कृपा ही कहिए कहिए या खड़क धोया पानी पिलाए बिना ही बुखार घट गया।
भोरे भोरे की तरफ बेहद पसीना आया। बिस्तर की चादर को भिगाते हुए बुखार तो लगभग रुखसती हो गया, लेकिन ठंडे बदन के लहू, पाँच दिन बुखार उतरने के बाद भी लहू के विकार की तेजी कैसे मिल गई? वही तेजी तो माथे पर चढ़ गई, नहीं तो ऐसी घटना कब और किसने सुनी? माँ के फर मारबरदार लड़के और समर्थक लड़के की माँ के दुस्साहस से दंग रह गए। साधन पिछवाड़े के दरवाजे से जाकर सौदामनी और इसके पति को बुला लाया। फिर भी नवकुमार ने अकुलाकर सरल से कहा, शास्त्र का वचन है, मुसीबत में आंखों की हया नहीं करनी चाहिए। तू जा बेटे, जरा मास्टर साहब को भी बुला ला। सरल अवाक, बाबूजी मास्टर साहब को बुलाने के लिए कह रहे हैं, जिनका नाम नहीं लेते, जिनकी शक्ल नहीं देखते, जिसके लिए सुहास दी भी सदा के लिए पराई हो गई। नवकुमार ने फिर कहा, तू जाकर मेरे ही नाम से बुला ला। कहना बहुत बड़ी बात हो गई है, पुलिस आई है, हो सकता है माँ कोई हथकड़ी लगे। यह सुने, माँ को हथकड़ी क्यों लगेगी? मुसीबत की घड़ी में आंखों की हया नहीं करने की बात किस शास्त्र में है? सरल ने यह नहीं पूछा। वह बदन पर फतूही डालकर रसोई घर के पास के दरवाजे से निकल गए। खैरियत हुई कि यह दरवाज़ा था, नहीं तो सदर दरवाजे पर तो जमा बैठा था एक भयानक साहब सिपाही। नव कुमार ने कांपते कांपते कुर्सी बढ़ा दी। उसी पर बैठकर वह सत्यवती से पूछताछ कर रहा था। अंग्रेजी मिलीजुली गलत सलत भाषा और पत्थर का कलेजा वाली सत्य उन सवालों का जवाब दे रही थी। साहब सिपाही के नाम से काइया मुखर्जी भी पहले आना नहीं चाह रहे थे, परंतु सौदा की घबराहट से आने को मजबूर हुए। आगे आने को मजबूर तो हुए, पर सदर दरवाजे से नहीं, हाथ में जनेऊ लेकर दुर्गा दुर्गा करते हुए सौदा के पीछे पीछे पिछवाड़े के दरवाजे से अंदर आते ही सुवर्ण रो पड़ी। सौदामनी की टांगों से लिपट कर बोली, फूफा जी माँ को पकड़ने के लिए गोरा है? नहीं नहीं, पकड़ेगा किस लिए? उसे गोदी में उठाकर सौदा, सौदा ने समझाया। माजरा क्या है रे तुड़ू, हुआ क्या? साधन ने मुंह सुखाकर बताया। उसका सारांश यह है कि सत्यवती ने बिना किसी से पूछे ताचे, बिना किसी को बताए पुलिस साहब के पास एक चिट्ठी भेजी थी। उसी चिट्ठी से पुलिस जांच पड़ताल के लिए आई है। चिट्ठी लिखने की वजह वजह अजीब है। निताई की स्त्री भावनी को बहन को, को उसके पति और सास ने मिलकर बड़ी बेरहमी से मार डाला। इसी के लिए सत्यवती ने बड़ी जोरदार भाषा में लिखा कि इस जुल्म का विचार होना चाहिए, उन हत्यारों को उचित दंड मिलना चाहिए। यदि यह नहीं होता तो धर्माधिकार के नाम पर अदालत बेकार है। मुजरिमों के नाम पते भी दिए थे। सारा कुछ सुनकर सौदा ने कहा, यह सब उस दिन से का ही नतीजा है तुड़ू। बुखार की तेजी से बदन का खून माथे पर चढ़ गया था, उसी ने उसकी अकल मार दी। नहीं तो बंगाली गृहस्थ घर की स्त्री के लिए यह मुमकिन है भला? अरे मैं कहे देती हूँ, तेरी माँ के दिमाग की नसें फट जाएंगी और वह संन्यास रोग से मरेगी। औरत के रूप में वह सदा का ही एक खूंखार मर्द है, इसी से यह असाध्य बीमारी है। साधन ने और भी मुंह सुखाकर कहा, रोग के सिवाय और क्या कहे, सदा की बीमारी। कहा किसने कौन सा अन्याय किया, वह जैसे माँ पर ही किया। उसका झमेला अपने ऊपर लेकर कष्ट पाने की बीमारी। घर में बर्तन मांजने वाली नौकरानी ने एक दिन अपने लड़के को कहा, मर जा। माँ ने उसे उसी वक्त हटा दिया। सब दुनिया के बाहर की बात। ताज्जुब है, ईश्वर ने रूप गुण सब कुछ दिया था, सार्थक नहीं कर सकी। यह भी सुना है कि उस दिन बुखार के जोर में तेरे बाप को कसम खिलाई है कि सोलह साल से पहले सुवर्ण का ब्याह मत करना। कसम तो खैर कोई चीज़ नहीं, उसके लिए सिर खपाना बेकार है। प्रलाप में आदमी क्या नहीं बकता, लेकिन उसे भी लगता है विधाता ने उसकी माँ की बुद्धि बहुत दी है, काश जिद कुछ कम देते। आप जरा उधर आएंगे फूफा जी। साधन ने यह कहने पर मुखर्जी बाबू ने कहा, मैं बूढ़ा आदमी काहे को, अभी अभी नहाया हूँ, अहनिक नहीं कर सका हूँ अभी। अब मल्लेच को छूने से नहीं नहीं छुएंगे क्यों? अरे जरा इस पागल लड़की की तो सुन। अरे बोलना माने ही तो छूना है। और फिर तुम लोगों ने कॉलेज में पढ़ा है ना, अंग्रेजी सीखी है। सीखी है सही, किंतु यह तो लिखने पढ़ने की बात नहीं, साहब मास्टर नहीं है, यह तो एक गोलमाल है। इस मामले में प्रौढ़ आदमी का रहना ही ठीक है, लेकिन प्रौढ़ आदमी दूसरी बार नहाने के डर से नहीं, सिर्फ उचक उचक कर देखने लगी कि सत्य साहब की ओर ताक कर कैसे बात कर रही है। सत्य कह रही थी, अरे आपने कानून बनाकर अदालत खोले बैठे हैं। सती दाह के नाम पर यह देश औरतों को जला दिया करता था। उस पाप से आप लोगों ने ही हमें उबारा। अभी भी बहुत बहुत पाप जमा हो रहा है। चार युग से यह पाप जम रहा है। पाप के इस बोझ को उतारिए तो जानो। शासनकर्ता बनकर बैठना सो रहा है, नहीं तो पराए मुल्क में राजशाही कैसी, जहाज पर लदकर लौट जाइए। माँ! साधन माँ को रोकने के लिए आगे बढ़ा। देखा बंगालन साहब उसकी माँ की ओजस्वी भाषण के सामने सारा बंगला ज्ञान भूलकर वट वट कर रहा है। उस भाषण के बीच में दुभाषिया का काम करने आए तो उसकी एफए तक की विद्या था नहीं पाएगी, सो उसने माँ को रोकना चाहा। लेकिन सत्य उस समय वास्तव में परिस्थिति और परिवेश का ज्ञान गंवा बैठी थी। बच्चे की पुकार का ख्याल न करके वह कहती ही गई, मैंने सुना है आपके मुल्क में औरतों की बड़ी कदर है, बड़ा आदर है। अपनी वही नज़र खोलकर आप देख नहीं पाते कि इस अभागे देश ने स्त्रियों को किस अपमान, किस लांछन में डाल रखा है। कानून से इसे बंद नहीं कर सकते। बड़ी बहू! नव कुमार से और नहीं रहा गया, चीख उठा और ठीक इसी वक्त भवतोष मास्टर आकर उन सबके सामने खड़े हो गए। आते आते ही सत्य की यह पैनी भाषा उनके कानों में पहुंची थी, इसलिए उन्होंने सत्य से कहा, दूसरे देश के लोग कानून बनाकर इस देश के समाज की ग्लानि को दूर करेंगे, ऐसी उम्मीद ना करो बहू जी। यह काम देश को ही करना होगा। मास्टर साहब को अपने यहाँ देखकर सत्य अवाक होने जा रही थी, पर सरल को साथ देखकर उसे इसका रहस्य मालूम हो गया।
उसने धीरे से घूंघट काढ़ा, दूर से ही प्रणाम जैसा करके घर के अंदर चली गई। एक बात है, कलेजे से पहाड़ उतर जाना। भवतोष के आ जाने से नव कुमार की यही अवस्था हुई। खैर, अब उसे कुछ नहीं करना है। अब मास्टर और साहब की विदा होने का इंतजार रहा। इसके बाद कोई किनारा करना ही पड़ेगा। बर्दाश्त की तो हद हो गई, अब नहीं। मुखर्जी बाबू ने अभी अभी कहा, बीवी परस्तों की बीवियां ऐसी ही होती हैं। वह जलन अभी भी जला रही है मास्टर से, लेकिन साहब की ज़्यादा बातचीत नहीं हुई। साहब ने सिर्फ सत्य की भेजी हुई चिट्ठी दिखाई और कुछ ही देर के बाद गुडबाई किया और भवतोष उसे रास्ते पर पहुंचाकर लौट आए। शांत गले से बोले, साधन अपनी माँ से कहो, कसूरवार को खोज निकालकर उपयुक्त दंड देने का साहब वचन दे गए हैं। और मास्टर साहब जरा हंसे, और तुम्हारी तुम्हारी माँ तो बधाई की बहुत बहुत पात्र है। मुकुंद मुखर्जी के गले से ने अब अपना काम किया। हुक्का हाथ में लिए हुए बरामदे के ऊपर से आंगन में उतर आए। बोले, मैंने सुना आप नवकुमार के शिक्षक रह चुके हैं। आप उस नाते नमस्ते करना चाहिए सो कर रहा हूँ, लेकिन आपने क्या तो कहा, साहब साधन की माँ को क्या दे गया है? बधाई। बधाई यानी तारीफ कर गया है। हम्म, समझ गया। और ये तारीफ किस बात की? भवतोष ने उस मान ना मान बुड्ढे की ओर देखा। उसके बाद शायद व्यंग की खात मिले परिहास जैसी हंसी हंसकर बोले, अरे समझने में विशेष कठिनाई तो नहीं होनी चाहिए। साहस की तारीफ की है, अन्याय के खिलाफ डटकर खड़े रहे होने का साहस कितनों का होता है, कहिए। मुखर्जी ने मुंह बनाकर कहा, लोगों के घर में आग लगाने का, किसी के सिर पर लाठी मारने का साहस भी एक प्रकार का साहस है। मानता हूँ यह सबसे नहीं होता, लेकिन साहस माने प्रशंसा, प्रशंसा पाने लायक है यह नहीं मानता। ना माने तो क्या किया जा सकता है, कहकर जरा हंसते हुए मास्टर साहब चल दिए। पर जाना ना हो सका। नव कुमार ने झटका, मास्टर साहब जलपान करके जाना होगा। शायद विपद तारण मधुसूदन रूपी मास्टर साहब के परम उपकार का प्रतिदान देना आवश्यक है। इसी की प्रतिक्रिया से यह प्रस्ताव। मास्टर साहब इस प्रस्ताव के लिए तैयार ना थे। और शायद सोचा, डिटाई की सीमा क्यों नहीं रहती। किसी समय जिस भवतोष मास्टर ने रामकली को ससुराल में उनकी बेटी की दुख दुर्दशा के बारे में जताते हुए बड़ी ही ओजस्वी भाषा में पत्र लिखा था, वे भवतोष अब नहीं हैं। उसके बाद बहुत बहुत दिन बीत गए। मानसिक द्वंद्वों के अनेक उतार चढ़ाव के अनुभव, अनेक ज्ञान अर्जन से ऐसे परिणत हुए प्रौढ़ भवतोष ने कोई भयानक सा जवाब नहीं दिया। सिर्फ जरा हंसकर बोले, पागल पागल कैसे वाह रे, ऋणी ना रहे इसी इच्छा से संभवतः है उसने फिर जिद की, इस धूप में जल खा तप कर आए, अपनी बहू जी की इज्जत बचाई, भला ऐसे कैसे छोड़ दूं, आपकी बहू जी कह रही है मीठा मुंह कराए बिना जाने ना देंगी। भवतोष फिर एक बार बुरी तरह चौंके, लगा किसी एक जगह हिसाब नहीं मिला सके। कैसे तो बेबस ढंग से कहा, कौन कौन नहीं जाने देने को कह रही है? अरे आपकी बहू जी। आंखों के इशारे से नवकुमार साधन को दुकान भेज चुका था, इसलिए कलेजे में जोर था। बोला, वह घड़े के ठंडे पानी से आपके लिए मिश्री का शरबत बना रही है। उसने सोचा इसी इशारे से मैं इतने में शरबत तैयार हो जाएगा। लेकिन उसी समय सत्यवती बाहर निकली, दृढ़ स्वर में बोली, खड़े खड़े नहा की पागल का प्रलाप क्यों सुन रहे हैं मास्टर साहब, जाइए।
भवतोष ने साफ निगाहों में से एक बार सत्य की ओर ताका, फिर धीरे धीरे वहां से चले गए। और उसी क्षण नवकुमार ने एक अजीब बात कर ली। हठात दोनों हाथ से अपने ही गाल पर थप्पड़ मारकर बोल उठा, और और क्यों अब जूता लाकर मेरे मुंह पर मार दो, सोलह काला पूर्ण हो जाए तुम्हारी, इतना ही बाकी रह गया है। स्त्रैण पुरुष की यही शायद आखिरी सजा है। सामने सौदा खड़ी, मुखर्जी बाबू खड़े, सरल खड़ा। वह उसी समय मिठाई का ठोंगा लिए आकर खड़ा हो गया था। सत्य चुपचाप रसोई घर में चली गई। जो काम काज छोड़ गई थी उन्हें पूरा करने लगी। सौदा और उसके पति ने अर्थपूर्ण एक दृष्टि विनिमय हुआ। सौदा ने नवकुमार को बिठाकर पंखा झलते हुए गले में को जरा जोर लगाकर कहा, अब बिगड़कर क्या करोगे भाई, अब तो सब कुछ साफ हो गया। दिमाग तो सब दिन वैसा ही था, अब बढ़ता ही जा रहा है। तेरे नसीब में भगवान ने इसी तरह के झमेले लिखे हैं। मामी के पास रहते हुए सौदा की बातें जितनी पैनी और साफ थी वैसी मानो अब नहीं। अब वह गृहस्थ की घरनी है और घरनी जैसा ही बोलती है। नवकुमार ने कहा, एक लोटा पानी देना सौदा दी। सौदा दी ने जल्दी जल्दी लाकर दिया। देकर बोली, पी ले और अब जरा मन को सख्त करके कविराज बुलाकर इलाज करा। पाँव में बेड़ी डालने की नौबत ना आए, यह तो देखना होगा। जल पीते ही नवकुमार का बल बढ़ा। उसने जोर से कहा, पागल नहीं हाथी है, बदमाशी है सिर्फ। लोगों के सामने मुझे नीचा दिखाना इसका काम है। जिंदगी भर से यही तो देखता आ रहा हूँ। हाँ, बड़े हो जाने पर लड़के भी यही देख रहे हैं। बचपन में माँ के प्रति श्रद्धा थी, सहानुभूति थी। वे माँ की बात को वेद वाक्य मानते थे और पिता को सुधा समझकर मनी मन करुणा करते थे। लेकिन पिता पर वही भाव रखते हुए भी माँ पर से सहानुभूति घटती चली जा रही है। पास खड़े खड़े बड़े लड़के की भी। वह सोचता है, यह क्या, हर बात में ताल ठोक कर लड़ाई, घर में जबरदस्ती अशांति ले आना, पिताजी को नीचा दिखाना, यह तो अन्याय है। सुहास को लेकर क्या न किया, उसके पीछे फिर भी यह युक्ति है, उसकी कोई गति करना जरूरी था। लेकिन निताई चाचा की साली मरकर भूत हो गई, उसके लिए कैसा झंझट। पति पुत्र को इस तरह से संकट में डालकर इस अदेखे अनजाने अपराधी को दंड दिलाना, उससे लाश क्या जी उठेगी? नहीं जीएगी। इतना ही होगा कि नवकुमार और उसके बेटे की मौत के समान अपमान ढोते रहना पड़ेगा उसे। अब तो कुछ सोचना ही होगा, और क्या सोचेगा? कौन समझाए माँ को? और समझाने से ही क्या होगा? विश्वास करेगा किसी पर? अब तो इस मोहल्ले से ही चले जाना होगा या मुंह पे कालिक चूना पोत कर बाहर निकलना पड़ेगा। फुआ जो कह रही है वही शायद ठीक है। दिमाग में कुछ गोलमाल है।
अजीब है, अजीब है, इतनी विद्या, इतनी बुद्धि, ऐसी कार्यकुशलता और उस पर ऐसी उल्टी खोपड़ी। बचपन की माँ की याद आती है।
कितनी उज्जवल और आनंदमयी थी वह मूर्ति। कम से कम लड़कों के पास तो उसकी वही मूर्ति थी। नवकुमार के पीछे लड़कों के साथ कैसी कैसी कल्पनाएं, भविष्य की तस्वीर और आंख कर कितने रंगों की कारीगरी। सत्यवती के दोनों लड़के दो दिक्पाल होंगे। एक लड़का देश से अन्याय, अनाचार, कुसंस्कार और कुप्रथा को दूर करेगा और दूसरा देश को स्वाधीन करने की धुन में लगेगा। हाँ, सबसे पहले विद्या अर्जन करेगा। विद्वान बने बिना किसी काम में नहीं जुट पाएगा। तुड़ू, तुझे कोई नहीं पूछेगा, भले बुरे का बोध ही कहाँ से आएगा। जज होंगे, मजिस्ट्रेट होंगे या फिर डॉक्टर और मास्टर बनोगे। ऐसे करतब दिखाना कि लोग कहे अलबल लड़कों को खूब तैयार किया है। बाल मन पर चटकदार ख्याल का प्रभाव कितना पड़ा था, परंतु बड़े होने पर वे धीरे धीरे देख रहे हैं कि माँ की यह उज्ज्वलता मानो आग बनती जा रही है। डेढ़ दो साल तक बारुईपुर में रहकर तो मानो और बदल गई। इस माँ के लिए प्यार से ज़्यादा अब भय ही आता है। छोटा लड़का अवश्य माँ के भाव से ही ज़्यादा अनुप्राणित था, पर शोरगुल अशांति से उसे बड़ी नफरत है। समाज की विकृति से लड़ते लड़ते आदमी स्वयं न विकृत हो जाए, यह भी तो देखना है। निताई चाचा की साली के लिए माँ जो कर बैठी उसमें साहस का परिचय तो बेशक है, लेकिन जैसे कुछ दुस्साहस। कम से कम लड़कों से राय करके तो कर सकती थी। और फिर अगर हम सब साहबों को यहाँ से भगाना ही चाहते हैं तो मुश्किल में पड़ने पर उनकी मदद क्यों लें। माँ की हालत यदि सहज रही होती तो वह कुछ जरूर पूछ लेती, लेकिन ये वह तो पागल ही हो रही है। लेकिन सत्य के लड़के जो सोच रहे हैं बात वह नहीं है। सत्य अब पगलाई हुई नहीं है, वह सन हो गई है। वह अभी की सारी बातों को भूलकर यही सोच रही है कि मेरे लड़के भी साहब को देखकर दुबक गए, आगे बढ़कर बोले नहीं। मेरी बात को सुलझाकर समझा देने के लिए मेरे पास आकर खड़े नहीं हुए। जिन्हें कॉलेज में पढ़ाने के लिए मैंने जान की बाजी लगा दी, जिन पर ही मुझे जीवन की सारी उम्मीदें थी। शायद हो कि सत्य की उम्मीदें कुछ बड़ी हैं। वह लड़कों की डिग्री ही देख रही है, उम्र नहीं। समझ नहीं रही है कि यह मामला उन्हें घबरा देने के लिए काफ़ी है। सत्य सचमुच ही नहीं समझ रही। वह यह सोचकर काट हुई जा रही है कि सरल क्या कहकर मास्टर साहब को बुला लाया। शर्म भी नहीं आई उन्हें। यह क्या मालूम नहीं है कि मास्टर साहब को कितना अपमानित होकर इस घर से जाना पड़ा है। अचानक संकट में पड़कर उन्हें बुलाने का प्रस्ताव नव कुमार के लिए मुमकिन हो सकता है, लेकिन मेरे गर्भ के इन लड़कों ने इस निर्लज काम को कैसे किया। सत्य के बेटों ने सत्य के सिर को धूल में लौटा दिया। यह भी किसके आगे, जिसके पास सत्य का सबसे ज्यादा संभ्रम था। तो वह क्या करे, किससे पूछे। जिस रास्ते से वह आजीवन चली आई वह रास्ता क्या गलत है। रसोई हो चुकी थी, फिर भी वह रसोई घर में चुपचाप बैठी थी। बुलाकर खिलाने का उत्साह नहीं हो रहा था। सौदा भी जा चुकी थी। बड़ी देर के बाद स्वर्ण आई खेलना छोड़कर। बोली, आज खाना पीना नहीं है, बैठे बैठे सिर्फ सोचने से ही होगा। इतनी बातें सीखने की उम्र नहीं है उसकी, लेकिन दादी एलोकेशी के साथ रहकर बातों की उस्ताद हो गई है। उसकी बातें सुनकर मजाल क्या है कि कोई कहे यह छः सात साल की लड़की है।
इसके लिए सिर्फ एलोकेशी को ही दोष देना अधर्म होगा। ज़्यादा बोलना और पक्की बात बोलना तो उसकी विरासत है। सत्य क्या यह बात भूल गई? उसने दहकती आंखों से ताककर तीखे स्वर में कहा, फिर पुरखिन जैसी बात? माँ की शक्ल देखकर स्वर्ण डर गई। झट बोल उठी, भूख नहीं लगी? सत्य की जलती निगाह कुछ नर्म हुई, बोली, दे रही हूँ, बाबूजी और अपने भाइयों को बुला ले, जगह कर। भोजन के लिए जगह ठीक करना, पानी देना, यह सब स्वर्ण ने सीखा है और भी सीखा है बिछावन करना, बिस्तर उठाना, किसी तरह से यह भी कर लेती है। माँ के साथ बैठकर साग चुन लेती है। पास बिठलाकर काम सिखाते हुए सत्य बेटी को कविता भी सिखाती है। जवानी हिज्जे बतलाया करती है। स्वर्ण भोजन की जगह ठीक करने लगी और उसके जाने की तरफ देखती हुई सत्य सोचने लगी, तो क्या अब इसी बच्ची का ही आशा भरोसा रखे? सुहास जैसी होगी यह? सुहास को सत्य ने गढ़ा, उसका लाभ नहीं ले सकी। लड़की अवश्य लाभ बटोरने की चीज नहीं होती, फिर भी सुहास का जीवन अगर वैसा अजीबोगरीब नहीं होता तो इस प्रकार से उससे सारा नाता तोड़ लेने की नौबत नहीं आती। देख तो पाती उसे। सत्य की नज़रों के सामने वह नए नए रूप में खिलती। सत्य को यह देखने का उपाय नहीं रहा कि सुहास कैसी गृहस्थी कर रही है। स्वर्ण इसकी नज़रों के सामने विकसित होगी। लड़के अंत तक अपने वंश परंपरा के कापुरुषी होंगे, बीवी परस्त, जैसे कि इनके दादा नीलांबर थे, बाप नवकुमार हैं। नीलांबर चरित्रहीन थे तो भी बीवी के डर से कातर, नवकुमार की तो बात ही नहीं। पर आज सत्य अपने को विश्लेषण करके देख रही है। नवकुमार यदि इसका उलट होता तो वह सुखी होती। अपने मन में कानों में रोशनी डाल डालकर सत्य ने देखा, होती सुखी। उसका पति अगर उसकी दलीलों को काट कर अपनी राय पर कायम रखकर दूसरे ढंग से सत्य को चला सकता तो भी सत्य सुखी होती। पर नवकुमार वैसा नहीं है। वह हर बात का खम को ठोक कर विरोध करता है, बस विरोधी, अपनी कोई राय स्थिर नहीं रख सकता। अंत तक सत्य की ही जीत। लेकिन सिर्फ जीत जाना ही क्या सुख है, हार में भी क्या सुख नहीं। जो हार अपनी इच्छा से कबूल कर ली जाती है, जीवन में वैसी हार का स्वाद सत्य नहीं पा सकी। तो स्वर्ण ही ऊंची हो, बड़ी हो, वही ठीक है। लड़की से छोटी होगी सत्य। अवाक होकर जिसने कह सके, बाप रे तुझे इतनी अकल किसने दी, इतनी बातें, इतना तथ्य कहाँ से सीखा, जिससे कह सके स्वर्ण तूने तो मेरी इज्जत रखी। पिता को और भाइयों को जाकर जब स्वर्ण ने बताया खाना परोस दिया गया है तो उन्हें मानो मुट्ठी में चांद मिला। खैर गृहस्थी फिर छंद में आई। वे तो सोच रहे थे आज तो रसोई वसोई की ही नहीं गई है। मूल केंद्र में विश्रृंखला होने से ही मुसीबत। वे कृतार्थ होकर चुपचाप खाने के लिए आए। साहब के रहते रहते नवकुमार ने सोचा था इसे जाने दो, आज मैं फिर देख लेता हूँ, पर वह बात याद ही नहीं आई। अपने गाल पर आप ही थप्पड़ मारकर सारा साहस ही जाता रहा। अब लगातार सौदा की बातें याद आ रही थी। सत्य का दिमाग ही खराब हो गया। नहीं तो आचरण ऐसा उल्टा पुल्टा क्यों हो रहा है। खैर जो भी हो, सहज में करती वही बहुत है।
बाप बेटे खाने को बैठकर धन्य हुए। सुवर्ण पुरखिन की तरह कहने लगी, एक मुट्ठी भात और लीजिए ना बाबूजी। सत्य का मन रखने के लिए नव कुमार ने थोड़ा सा भात लिया भी। खाना जब खत्म हो गया तो सत्य ने आकर अपने संकल्प की घोषणा की। बोली, बीमारी के बाद से मेरी सेहत ठीक नहीं रहती है। सोचती हूँ कि कुछ दिन काशी जाकर बाबूजी के साथ रहूंगी। पश्चिम के हवा पानी से स्वास्थ्य कुछ सुधर सकता है। नव कुमार को लगा मानो सत्य अचानक उसे वरदान देने आई है। कुछ दिनों से मन में शायद ऐसा ही कोई सुर बज रहा था। सत्य कुछ दिन कहीं घूम आए, इससे वह भी स्वस्थ होगी और नवकुमार भी जिएगा। लेकिन सुनते ही कैसे कह दिया, हाँ जा। इसलिए धीरे धीरे डरते डरते कहा, काशी पिताजी के पास ऐसा भी होता है? अकेले हैं वे, उनके पास जाकर कैसे रहोगे? सो देखा जाएगा। सत्य ने संक्षेप में कहा, साधन तू मुझे वहां पहुंचा नहीं सकेगा? साधन बड़ा था इसलिए उसी से पूछा था, लेकिन इस प्रश्न से साधन अतः में पड़ गया। अकेले वह अपनी जिम्मेदारी पर उसे काशी ले जाएगा। उसे माँ का यह प्रश्न ही पागलपन लगा। लड़के के हवाई उड़ते देखकर, चेहरे को देखकर सत्य के होठों पर हंसी की एक पतली सी रेखा दौड़ गई। बोली, लगता है नहीं ले जा सके, खैर रहने दो। और दिन होता तो इसी के लिए वह लड़के को फटकारती। आज कुछ नहीं बोली, जो काम पड़े थे उन्हें निपटाने लगी। सत्य की वह सूक्ष्म हंसी नव कुमार की नज़रों में पड़ने की बात नहीं थी। पता नहीं कैसे पड़ गई और क्या जाने क्यों उसने उसने एक अपमान की जलन महसूस की। उसी अनुभूति के फलस्वरूप वह फौरन बोल उठा, साधन ही क्यों, मैं नहीं पहुंचा सकता हूँ। नव कुमार ने मैं ले जाऊंगा नहीं कहा, कहा मैं नहीं पहुंचा सकता हूँ। अब की सत्य ने उन सबको अवाक करते हुए हंस दिया। हंसकर बोली, ताज्जुब है, तुम नहीं पहुंचा सकते, मैंने यह कब कहा? लड़के बड़े हो गए हैं, अब माँ का कुछ कुछ भार लेंगे, यही आशा है। बड़े हो गए हैं, बड़े लायक हो गए हैं, कहकर प्रसंग वही पर्दा डालकर नवकुमार और ही मंसूबा काटने लगा। एक आंधी की और आशंका थी नहीं उठी। नवकुमार आश्वस्त हुआ, विस्मित भी। सत्य के अचानक बदल गई। आधी अनियंत्र उठी। दूसरे दिन स्कूल में आकर कॉपी किताब रखकर स्वर्ण दौड़ी दौड़ी आई। दोनों हाथों से माँ को जकड़ती हुई बोली, माँ मेरे पास एक दीदी है। उसके सवाल का जवाब देने के पहले सत्य ने गाल पर हाथ रखकर कहा, हाय राम, अभी अभी तूने खींचा हुआ कपड़ा पहना नहीं और तूने स्कूल के कपड़े को छू दिया। जाने दो, जाने दो, माँ के हाथ में गाल रगड़ते हुए स्वर्ण ने कहा, स्कूल कोई खराब जगह थोड़ी ना है। कपड़े की फिंचाई की शुद्धता जब जाती ही रही तो क्या करना। सत्य ने बच्ची को करीब खींचकर कहा, दुर्गा दुर्गा, सो कहा मैंने, बाहर के कपड़ों में धूल गर्द मेरी तो पड़ती है। खैर दीदी की क्या कही तुमने? वही तो कह रही हूँ, स्वर्ण ने उत्साह से कहा, हमारे स्कूल में एक नई मास्टरनी आई है, वह मेरी दीदी है। सुवर्ण फिर वही बद्ध ढंग से वह कहती है, दिन में कितनी बार कह चुकी हूँ कि मास्टरनी मत कहा करो। सुवर्ण बोली, बाबूजी तो कहते हैं। वह कहें
कहें, बच्चों को ऐसा नहीं कहना चाहिए। तुम लोग क्या उन्हें मास्टरनी कहती हो? धत, हम लोग तो दीदी कहते हैं। एक नई दीदी आई है, वह बोली, वह मेरी दीदी लगती है। सत्य ने कहा, कौन है रे, नाम क्या है? नाम नाम है सुहास दत्त, उनकी शादी हो गई है, मगर मांग में सिंदूर नहीं है। एक लड़की ने कहा,
भ्राम है, ब्राह्म सिंदूर नहीं लगाती। सुवर्ण मेलगाड़ी दौड़ाने लगी, और भी दौड़ाती शायद। सत्य ने रोका। तमतमाई चेहरे से पूछा, सुहास दत्त, तूने ठीक सुना? अरे जरा माँ की बात सुन लो, भला सुनू नहीं, सब कहते हैं देखने में कितनी सुंदर है। मुझसे कहा मैं तुम्हारी दीदी होती हूँ, मालूम है? सत्य ने पूछा, तो तूने क्या जवाब दिया? मैंने मैंने कहा आप जब मेरी दीदी होती हैं तो मेरे घर आती क्यों नहीं? मैं बोली समय नहीं मिलता। सच माँ, तुम्हारी अपनी लड़की है, मेरी माँ के पेट की बहन। सत्य बोली, क्या फिजूल बकती है, उतनी बड़ी लड़की मेरी हो सकती है? नाते में मेरी लड़की होती है। मगर वे जो कहती है तुम्हारी माँ मेरी भी माँ है। कहा यह कहा? सत्य उच्छ्वासित होती, तो तूने क्या कहा? मैंने कहा अच्छा आज मैं माँ से पूछूंगी। बेवकूफ़ लड़की, यह नहीं कहते, कहना था, लेकिन क्या कहना होता है, सत्य खुद ही जानती है क्या? ऐसे में क्या कहना चाहिए? तो भी सत्य ने कहा कहना चाहिए था तो मेरे घर चलिए, तू बेवकूफ़ है। स्वर्ण शर्मा कर बोली, वही कहना चाहती थी, लेकिन डर लगा कहीं तुम नाराज ना हो जाओ। सत्य ने सुवर्ण का हाथ पकड़कर उसे और निकट खींचकर कैसे तो हताश स्वर में कहा, डर लगा? मुझसे तुम लोगों को डर लगता है? मैं केवल नाराज ही होती हूँ। माँ के स्वर की इस विचित्रता में स्वर्ण विचलित नहीं हुई। मौका पाकर जाने के लहजे में बोल उठी, डर नहीं लगता है भला? डर के मारे तो सिकड़ी रहती हूँ। बाबूजी तक सिटपिटाए रहते और पूछती हो मैं केवल नाराज ही होती हूँ, रात दिन तो गुस्से में गुस्साई ही बनी रहती हूँ। सत्य सत्य अचानक स्तब्ध हो गई। उसे उस नादान बच्ची की उक्ति में मानो अपना बाहरी रूप दिखाई पड़ा। तो पति के पुत्र पुत्रियों के आगे उसका यही परिचय है, प्रीति कर नहीं भीति कर। तो फिर एलोकेशी से में और सत्य में क्या अंतर है? अपने को आखिर उसने यहाँ पहुंचाया। स्नेहहीन, सरसताहीन, पत्ते झरे पेड़ सी, जाने अचानक क्या हो गया। भीतर जैसे मरोड़ उठा उसका और जुड़ी बाहों के नीचे बड़ी बड़ी गहरी काली आंखों के किनारे से हू हू करके आंसू छलक गए। स्वर्ण अप्रतिभ होकर उस ओर ताकने लगी। उसे इस बात में शुबा नहीं रहा कि उस बड़ी लड़की के लिए माँ का मन कैसा हो रहा है। सत्य ने अवश्य ही तुरंत ही अपने को संभाल लिया। रुलाई झरे चेहरे पर हंसी की रेखा निकाल कर बोली, वह सुहास दत्त कैसा पढ़ाती है रे? स्वर्ण ने लजाई आंखों से कहा, वह हमें नहीं पढ़ाती है, ऊपर के दर्जों को पढ़ाती है। सुहास ऊंची क्लास की लड़कियों को पढ़ाती है? विधवा शंकरी की नजायज लड़की। सुहास ने अपने को इतना ऊंचा उठा लिया, किस बल पर? शिक्षा, साहस। शंकरी को आप वह बल होता तो फांसी लगाकर तो नहीं मरती। तो अपनी सहिष्णुता असहिष्णुता की एक समस्या बनाकर सत्य अपनी बेटी की उन्नति के पग को कंट कलंकित कर देगी। उस नादान नन्ही नादान बच्ची को बाप भाई के पास छोड़कर स्वयं काशी चली जाएगी, अपना मन अपने मन के स्वास्थ्य को सुधारने के लिए? नहीं, वह सुधार किया यह मुमकिन नहीं। अपने मन पर उसे इतना ही जोर नहीं। यदि सत्य चाहे तो क्या वह अपने बहुत दिन पहले वाले पुराने रूप में नहीं लौट सकती? वह सत्य जो हंसना चाहती है, कौतुक करना जानती है, अच्छा अच्छा पका चुका कर अपने पति को खिला सकती है।
कुछ ही दिन पहले तो उसने स्वर्ण को कितना स्रोत कंठस्थ कराया है, पढ़ाया है, जाने कितने दिनों से दुनिया की ओर ठीक से ताक कर देखा नहीं उसने। इस छोटी सी गृहस्थी के दायरे से बाहर निगाह डालने में आंखें सदा जला ही तो हैं उसकी। तो क्या सत्य है? छोटे बेटे का कहना ही ठीक है। वह कहता है दुनिया में जैसे कोटि कोटि लोग हैं वैसे ही कोटि कोटि अन्याय हैं। सभी तरफ देखने से तो तुम्हारी आंखें चौंधिया जाएंगी माँ। तुम भला भली तरह यह देखोगे कि खुद कोई अन्याय तो नहीं कर रही हो। फिर तो वही ठीक ही कहता है। नवकुमार सत्य के आदर्श का अनुयायी नहीं, वह सत्य का नसीब है। इसकी उम्मीद करना भी गलत है। अपने पेट की संतान, अपने हाथों का गड़ा पुतला, वही अपने आदर्श का अनुयायी कहाँ होता है। बड़ा लड़का तो ठीक अपने बाप के ही ढर्रे से चला जा रहा है। सत्य का जीवन यदि ऐसा सांचे में ढला साधारण न होकर उल्टा पुल्टा अजीब सा कुछ होता, सुहास जैसा। शंकरी दुर्गा दुर्गा कहकर वह सिहर उठी। अचानक उसकी नज़रों के सामने भुवनेश्वरी का मुखड़ा झलक उठा। घूंघट से घिरे कपाल पर सिंदूर का बड़ा सा टीका, भीरू नर्म मुखड़ा। दुनिया में कहाँ क्या न्याय हो रहा है। भुवनेश्वरी इसके लिए कभी दिमाग खपाने नहीं गई, खम ठोकर लड़ने नहीं गई। भुवनेश्वरी सबसे डरती रही, सबको प्यार करती रही। माँ का चेहरा आंखों में आते ही अचानक पिता के ऊपर शुद्ध अभिमान की जलन महसूस की उसने, जैसे माँ की इस अकाल मृत्यु में पिता का कोई अविचार जुड़ा हुआ है। भुवनेश्वरी पति के मुंह पर हिम्मत करके कभी कोई बात नहीं बोली। खेद के साथ सत्य के मन में आया, भुवनेश्वरी की बेटी ने उसका बदला चुका है, तो अपने जीवन को वह नए मोड़ से मुड़ेगी, अपने जीवन में ही वह उज्जवल होकर जला करेगी, सुखी होने की चेष्टा करेगी। बिटिया को अपने खूब करीब खींचकर उसने माथे पर हाथ रखकर सत्य ने कहा, मैं काशी चली जाऊंगी तो तू रोएगी स्वर्ण? तुम्हारे चले जाने से? माँ के स्नेह स्पर्श से छिटक कर स्वर्ण ने कहा, मैं क्या नहीं जाऊंगी? तू क्या जाएगी? तू कैसे जाएगी? जैसे तुम जाओगी, मैं नहीं तो और कौन जाएगी? मेरे साथ तुम्हारी तुलना, मुझे स्कूल जाना है, स्कूल जाना बंद करके जा रही हूँ मैं। सत्य की बात सुनकर स्वर्ण जिद सी करने लगी, स्कूल नहीं जाने से क्या होता है? बाबूजी तो कहते हैं छोटी लड़कियां तो बहुत बार स्कूल ही नहीं जाती। ऐसा कहते हैं, ठीक है, मगर तेरे बाप की तरह स्कूल ना जाने को मैं। अचानक सत्य स्तब्ध हो गई। उसे उस नादान बच्ची की उक्ति में मानो अपना बाहरी रूप दिखाई पड़ा। अच्छा नहीं कहती, पर स्कूल कमाई करने से तो नहीं चलेगा। स्वर्ण ने दृढ़ता से कहा, देख लेना चलता है कि नहीं, मुझे छोड़कर जाने से देख लेना मैं क्या करती हूँ। सत्य अब नाराज नहीं होगी। वह हंस पड़ी, बोली, चल ही जाऊंगी तो देखूंगी कैसे, उससे तो बल्कि जाना बंद करके देखूं कि तू क्या करती है। माँ, ओ माँ, दोनों हाथों से माँ को जकड़कर कंधे पर मुंह रगड़ते हुए सत्य बोली, तुम कितनी अच्छी हो। मिलन के इस मुहूर्त में ही नवकुमार आ पहुंचा। उसके पीछे पीछे लंबा सा एक उत्तर भारतीय आदमी, उसके रंग ढंग से पहचानने में भूल नहीं हुई, पंडा वंडा होगा। नवकुमार ने कई दिन पहले सुना था उसके दफ्तर कोई किसी सज्जन की माफ हुआ, कोई पंद्रह बीस महिलाएं एक दल बनाकर काशी, मथुरा, वृंदावन आदि जा रही हैं, वही पंडा जी उनको ले जाएंगे। नवकुमार इसलिए इन्हें ले आया। सत्य ने घूंघट काढ़ लिया और गले में आंचल डालकर दूर से ही उन्हें प्रणाम किया।